का हमारा टॉपिक ऑफ द डे है LIFE LONG EARNINGS. दोस्तों, जो हम अभी बात कर रहे थे वो इसी टॉपिक से रिलेटेड है कि कैसे हमें जीवन भर आने वाली कमाई बनानी है। हम लोग, बहुत से लोग, हम लोग नौकरी पेशा हैं, ठीक है, बहुत से लोग नौकरी पेशा होते हैं, स्टेट गवर्नमेंट जॉब में, सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब में, प्राइवेट जॉब में, ठीक है। अब गवर्नमेंट जॉब और जो प्राइवेट जॉब है उनके पास एक फैसिलिटी होती है कि उनको आगे पेंशन मिल जाती है। हालाँकि वो भी अब जो नई नौकरियाँ गवर्नमेंट निकाल रही है उसमें ये प्राइवेट जो पेंशन वाली जो प्लानिंग्स होती हैं वो अब नहीं होती हैं, ठीक है ना, स्टेट गवर्नमेंट की जॉब में खासतौर से। और पेंशन में भी अब बहुत कटौतियाँ और बहुत रिस्ट्रिक्शंस गवर्नमेंट लगाती जा रही है क्योंकि फंड ना होने की वजह से। तो आज के टाइम में मतलब अगर कोई नौकरी वाला भी है तो उसको भी, उसको रिटायरमेंट के बाद उसको LIFE LONG EARNING मिल जा, मिलती रहती है और वो उसी अर्निंग में अपना काम करता रहता है। लेकिन ऐसे कितने लोग हैं, मुट्ठी भर लोग, ठीक है। एक आम आदमी जो एक व्यापारी है, जो अपनी जो दुकान करता है या जो मजदूरी करता है या जिसको डेली कुछ ना कुछ कमाई करनी होती है, वो क्या करता है, उसकी उसकी कोशिश ये रहती है कि वो अपना डेली आए, डेली कमाए और डेली अपना घर में वो पैसा खर्च कर ले। सेविंग की आदत नहीं होती है। जबकि होना क्या चाहिए, जो हमें यहाँ की टीचिंग सिखाती है, आंद्रे ऑफिसर सर की टीचिंग सिखाती है, जो मजदूरी करी, जो भी सैलरी पाई, उसका कुछ हिस्सा ही खर्च करा, बाकी हिस्सा निवेश किया, डाइवर्सिफाई किया, अलग-अलग सेक्टर में लगाया। अगर हम ऐसे करते रहेंगे तो एक टाइम बाद हम अपनी फाइनेंशियल फ्रीडम को, फाइनेंशियल जो है फ्रीडम को हम हंड्रेड परसेंट पा लेंगे, ठीक है। और एक समय बाद हम देखेंगे कि हमारी जो हम लोग अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं LIFE LONG EARNINGS, ये वाली स्थिति हमारी आ जाएगी, क्योंकि हम जब रेगुलर निवेश करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे, ठीक है, सही दिशा में सही जगह अर्निंग्स करते रहेंगे, लिमिटेड पैसा लगाते रहेंगे, अलग-अलग सेक्टर में डाइवर्सिफाई करके, तो हमारी अर्निंग्स बढ़ती रहेंगी। तो यही हमारा टॉपिक ऑफ द डे है, LIFE LONG EARNINGS. और ये कैसे होगा ये हम इस पे आगे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं कुछ कंप्लायंस और डिस्क्लेमर पे बात करना चाहूंगा। हमारी कंपनी कोई रजिस्टर्ड एडवाइजर और ब्रोकर नहीं है। जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ प्रोवाइड कराई जा रही है, ये न्यूज़ लेटर में जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जा रही है न्यूज़ लेटर अलर्ट्स में और लाइव सेशन में, ये सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है। हमारी किसी भी इंफॉर्मेशन को रिकमेंडेशन और एडवाइस ना माना जाए। दोस्तों, जो भी बिजनेस अपॉर्चुनिटी और मार्केटिंग वेंचर्स आपकी जिंदगी में आते हैं और आप उनमें हाथ डालते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रिस्क इन्वॉल्व होते हैं और उसके लिए आप स्वयं ही जिम्मेदार होते हैं। जो व्यक्ति उस काम को करता है उसके लिए वो स्वयं ही जिम्मेदार होता है। इसलिए अपने किसी भी कृत्य के लिए, अपने किसी भी काम के लिए, नॉट कृत्य, किसी भी काम के लिए आप लोग स्वयं जिम्मेदार हैं, ठीक है। उसके अलावा जो भी फिगर यहाँ पे बताई जा रही है प्रेजेंटेशन के दौरान, वो सिर्फ इलस्ट्रेटिव पर्पस के लिए है और उसको कभी किसी भी तौर पे गारंटी और वारंटी ना माना जाए। हर साथ में हम लोग कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस, हम जो है फाइनेंशियल एडवाइस हम लोग यहाँ देने के लिए हमारे पास लाइसेंस नहीं है, ठीक है, ना ही हमारे पास फाइनेंशियल कंसल्टेंसी देने का लाइसेंस है, ना ही हम ऐसा कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर जो इंफॉर्मेशन जनरली दी जा रही है उसको आप नोट डाउन कीजिए, ठीक है। और साथ में इस प्रोग्राम में आने से पहले अपना ड्यू डिलीजेंस, अपना दिमाग का इस्तेमाल जरूर करें, ठीक है। और आगे इस प्रोजेक्ट की चर्चा करने के लिए अपने लाइसेंस अकाउंटेंट या फाइनेंशियल कंसल्टेंट से जरूर जरूर जो है कंसल्ट करें इस प्रोग्राम में उतरने से पहले, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हम रेगुलर चर्चा करते हैं। इनका नाम लिए बिना ये ये जो काम है ये आगे बढ़ ही नहीं सकता। इनका नाम लेना लिया जाना जरूरी है, जरूरी है, ठीक है ना। जैसे शुरुआत दिन की जो है भगवान को लेकर होती है, आज इस कंपनी में शुरुआत इनको लेकर होती है, क्योंकि इन्हीं की वजह से ये सारा सिस्टम रचा हुआ है, बना हुआ है। ये सीईओ है new economic evolution of the world group of companies के, ऑथर है, क्रिएटर है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है एकेडमी ऑफ प्राइवेट इन्वेस्टर के, ऐसी संस्था जो 2011 से फाइनेंशियल ट्रेनिंग लगातार दे रही है। पंद्रह तो फाइनेंशियल ट्रेनिंग लगातार दे रही है सन 2011 से। ये मल्टी प्रोफेशनल प्रोफेशनल इन्वेस्टर और बिजनेसमैन है और क्रिप्टो यूनिट प्रोग्राम के ऑथर हैं, ठीक है। इन्होंने ये क्रिप्टो यूनिट प्रोग्राम का निर्माण किया है। Secret of millionaires with Andrey Khovratov, ये एक टीवी शो आता है रशिया में हर वीकेंड पे, तो उस प्रोग्राम के होस्ट भी हैं, मेजबान भी हैं, ठीक है। और आंद्रे हार्बतोव सर को बेस्ट बिजनेस कोच का अवार्ड मिला था मेलन रिच मैगजीन और फाइनेंस टाइम्स बिजनेस जर्नल में 2018 में, ठीक है। इन दोनों संस्थाओं के द्वारा मेलन रिच मैगजीन और फाइनेंस टाइम्स बिजनेस जर्नल के द्वारा 2018 में बेस्ट बिजनेस कोच का अवार्ड दिया गया था। चेयरमैन है वर्ल्ड जर्नल फॉर पीस के, डव ऑफ पीस का मेडल भी सर को मिल चुका है, ठीक है। और साथ में हंड्रेड जो टॉप प्रभावशाली लोग हैं रशिया के, उसमें भी सर को इंक्लूड किया गया है। और इनके बारे में अगर आप गूगल करेंगे तो आप बहुत सारी जानकारी आ पाएंगे। इनके पास अपार अपार परियोजनाएं हैं, अपार संभावनाएं हैं। इनके पास फाइनेंस जगत की वो नॉलेज है जो ये हम लोगों के साथ साझा करते हैं, और ऐसी नॉलेज हमें कहीं भी स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज में नहीं मिलती है, नहीं मिल सकती है। वो सारी जानकारी सर के पास है जो सर हमें निरंतर देना चाहते हैं। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और मैं सबसे पहले जानकारी देना चाहूँगा कि अब हमारे जो नया जो रजिस्ट्रेशन है, अभी नए रजिस्ट्रेशन जो हम कर रहे हैं उसमें 50 सी आर यू पॉइंट अभी ऑलरेडी हमें मिल रहे हैं। आपको ध्यान होगा आज से जनवरी के महीने में लगभग 200 सी आर यू मिलते थे। आप किसी को भी रजिस्टर करते थे और साथ में उसको एक छोटा सा एजुकेशन पैकेज मिलता था eight rules of private investor का, ठीक है। उसमें 200 सी आर यू पॉइंट्स मिलते थे फ्री में रजिस्टर करने को। फिर 150 सी आर यू पॉइंट कर दिए कंपनी ने फरवरी में, मार्च में 100 कर दिए और अभी अप्रैल मई में, सॉरी मार्च अप्रैल में 100 कर दिए और अप्रैल में अभी कितने हो रहे हैं, मात्र पचास, पचास सी आर यू पॉइंट्स आपको मिल रहे हैं। कोई भी नया बंदा रजिस्टर करता है academy of private investor API के थ्रू, ठीक है। और साथ में उसको eight rules of private investor की <clears throat> जो है बुकलेट भी sorry eight rules of private investor की एजुकेशन कोर्स भी उसको मिलता है, ठीक है ना? तो देखिए यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। Unfortunately the crisis did not ask when to come जो भी कोई भी आपदा आती है, जो वो कभी बता के नहीं आती है, ठीक है? और आज पूरी दुनिया, पूरी धरती ग्रह के लोग जो है अपने घर पर बैठे रहने के लिए मजबूर है, ठीक है? और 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 उनको नहीं पता कि भविष्य में उनके साथ क्या होगा, ठीक है? और आज बहुत सारे लोग इंटरनेट पर डिपेंड हो गए हैं अपना अपना काम करने के लिए, ठीक है? तो आज बहुत उपयुक्त समय है new economic evolution of the world की कंज्यूमर कम्युनिटी पार्टनर प्रोग्राम के साथ जुड़ने की, ठीक है? जहाँ पर सब लोग आपका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं अच्छा समय आपका बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है, ठीक है? और गिफ्ट जो जैसे मतलब जो एक उपहार होता है उससे लोगों को उम्मीदें बनती हैं, ठीक है? और यहाँ पर आपको फाइनेंशियल एजुकेशन का उपहार दिया जा रहा है, जो भी बंदा हमारे इस पार्टनर प्रोग्राम को रजिस्टर करता है उसको 50 सी आर you points company की तरफ़ से ग्लोबल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो की हिस्सेदारी में 50 सी आर you point यानी 50 शेयर उसको मिलते हैं और साथ में ट्रेनिंग मिलती है eight rules of private investor की। और ये जो ये जो रूल है, ये जो प्रमोशन है, ये चार तारीख से इकतीस मई तक, चार मई से इकतीस मई तक ही एक्सक्लूसिवली उपलब्ध रहेगा। इसके बाद ये जो है हटा लिया जाएगा, ठीक है? और मैं आज थोड़ा सा कुछ और चीज़ें इंक्लूड करना भूल गया। अगर हम इसको वैसे बात करें तो आ, क्या नाम है, हाँ, हम अगर कुछ आज, चलिए फिर वो हम किसी और दिन लेंगे, कुछ और टॉपिक पे भी बात करनी थी, ठीक है? लेकिन आज हमारा जो, हाँ क्या जी हो गई क्या, तो दोस्तों बहुत ज़्यादा इंतजार ना करते हुए इसके जस्ट जस्ट तो फ्रेंड्स ये आपके सामने मैंने बताया, ये अभी नया रूल कंपनी ने इस तारीख से प्रमोशन, इस महीने का प्रमोशन है, चार से इकतीस तारीख तक ये चलेगा। जो भी रजिस्ट्रेशन होंगे उनके पचास सी आर उनको मुफ्त मिलेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, ठीक है। और दोस्तों आज मैं आपको एक जिस सेलिब्रिटी से हम लोग जिसके बारे में, हाँ, जिस सेलिब्रिटी से हम लोग आज मिलने जा रहे हैं, मैं उनके बारे में आपको कुछ बताऊंगा, ठीक है। वो है GALINA ZUKOVA, ठीक है। आप स्पेन से हैं, ठीक है, और स्पेन यूरोप का, यूरोप जो महाद्वीप है उसका एक छोटा कंट्री, एक काफी बड़ा कंट्री है, आता है, ठीक है। और आप जो है वन ऑफ़ द बहुत एक्टिव लीडर हैं इस कंपनी में और बहुत अच्छी जानकारी रखती हैं। आप अपने हस्बैंड के साथ इस प्रोग्राम में हस्बैंड के साथ शायद हाँ, अपने प्रोग्राम में इसमें पार्टिसिपेट करे हुए हैं और बहुत अच्छे लेवल पर इस कंपनी को समझती हैं और हम लोग, मैं जो हूँ उनसे काफ़ी अच्छा हम लोगों का परिचय है। काफ़ी बार मैं उनसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मिल चुका हूँ। मलेशिया में उनसे मुलाकात हुई थी, उसके बाद बेलारूस में उनसे मुलाकात हुई थी जून के महीने में और फिर अगस्त के महीने में फिर से उनसे मुलाकात हुई, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय काफ़ी मंचों पर हमें मौका, काफ़ी अंतर्राष्ट्रीय मंचों पे हमें मौका मिला है। और उसके बाद वो दिल्ली का जो इवेंट हुआ था, जो 12-13 अक्टूबर 2019 में इंदिरा गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में हुआ था, वहाँ पर भी आई थी और एक एक्टिव पार्टिसिपेंट थी, ठीक है। और आपने उनका स्टेज पे प्रोग्राम भी सुना होगा, ठीक है। हम बात कर रहे हैं मिस GALINA ZUKOVA की, ठीक है। और प्लीज तालियों से स्वागत कीजिए हमारी international guest of the day, ठीक है। She is none other than GALINA ZUKOVA. GALINA ZUKOVA, and, uh, I would like to unmute Galina, and she's there.
Hello, guys. Hello, everyone. Hello, Atul. How are you?
Hi, how are you? I'm good.
Uh, it's so nice to, to see that everyone has welcomed me. Thank you very much. Big hugs from Spain directly <laughs> to everyone.
तो आप कह रही हैं कि, अ, मैं, अ, मुझे सब लोग, अ, वेलकम कर रहे हैं, मेरा स्वागत कर रहे हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप सभी लोगों का भी स्वागत है और, अ, एक, अ, खुले दिल से मेरे, मुझे वेलकम किया जा रहा है, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
Um, Atul, I will share my, my, um, presentation, right? I can share my screen. I wanna show some slides, yeah?
Okay, तो आप बता रही, आप बता रही हैं कि वो अपनी स्क्रीन शेयर करना चाहती हैं, अ, और, अ, इसलिए हाँ, मैं चाहती है कि मैं उन्हें को होस्ट बना दूँ। So Galina, I would like to make you the co host.
Okay, perfect.
Yeah, just a minute.
Mm-hmm.
So, uh, before start, uh, uh, about Galina, I would like to introduce Galina and in Hindi language. So, uh, Galina जो है वो new economic evolution of the world consumer community में लीडर में स्पेन में है और वहाँ पे जो है कंपनी की कोऑर्डिनेटर है स्पेनिश में, स्पेनिश डायरेक्शन में कंपनी की कोऑर्डिनेटर है। मास्टर प्रॉफी की सर्टिफाइड कोच है, ठीक है। मास्टर प्रॉफी जो हमारे यहाँ कोर्सेज हैं उनकी कोच है और ऑलरेडी काफी सारे coaching program, training programs all over world में ऑर्गेनाइज कर चुके हैं। इंटरनेशनल स्पीकर हैं, ग्लोबल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो की को ओनर हैं और प्राइवेट इन्वेस्टर हैं, right. So over to you Galina.
Thank you very much. Thank you very much, Atul. So I can share my screen now, yeah? So you, you, you just need to let uh, the sharing the screen so I can share my one.
Okay. Yeah now
Mm-hmm. Great. Okay. Okay. I don't know why I cannot share. So let's try again like this. Okay. You can see my screen, right?
yeah.
Perfect. Thank you very much, Atul, again to invite for inviting me uh, for this uh, amazing webinar. I see you are very active every day doing the presentation, inviting new guests.
thank you so much and और आप कह रही हैं कि uh, मुझे बहुत बहुत धन्यवाद कर रही हैं कि अतुल आपका बहुत बहुत धन्यवाद है कि आपने आज मुझे बुलाया है इस इंटरनेशनल प्रेजेंटेशन में और साथ में कह रही हैं कि आप मुझे डेली बेसिस पे देखती हैं वेबिनार करते हुए और बहुत कुछ लिखते हुए सोशल मीडिया पे तो बहुत कुछ सोशल मीडिया पे प्रचार करते हुए देखती हैं और आप रेगुलर हमारे जितने भी इंटरनेशनल सेलिब्रिटीज के साथ प्रोग्राम होते हैं और जो भी हम प्रेजेंटेशन करते हैं उसको रेगुलर आप देखती रहती हैं।
Amazing.
या
Well, um, my my English, it's not my first language, so uh, I'm get used to it, speak every day in Spanish and Russian. So maybe I will do some mistakes.
या तो
So sorry for that.
या, तो आप कह रही हैं कि अंग्रेजी भाषा जो है आपकी फ़र्स्ट लैंग्वेज नहीं है, पहली भाषा नहीं है, मातृभाषा नहीं है, आपकी मातृभाषा स्पेनिश लैंग्वेज है और रशियन लैंग्वेज है। तो इसलिए जो है अगर कोई मिस्टेक करें, आपसे कोई गलती हो तो आप सभी जनता से अनुरोध है, सभी सुनने वालों से अनुरोध है कि आप इनकी गलतियों को माफ कीजिएगा। या so Galina, I would uh, like to say one more thing that keep your sentences short so that I can translate them easily.
Okay, I will try it.
Yeah.
<laughs> um, you, you know, I see that uh, you was uh, putting the topics of the day and you will say uh, live uh, long uh, earnings. But what I want to talk today is life learn, uh, lifelong learnings.
Okay, तो आप बता रही हैं कि जैसे आज का टॉपिक आपने खुद ही सिलेक्ट किया था LIFE LONG EARNING का, यानी पूरे जीवन भर में आप जीवन भर आप कमाई कैसे कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ अब जो टॉपिक लेना चाहती हैं वो साथ में ऐड करना चाहती हैं LIFE LONG LEARNING का, यानी आप पूरी जिंदगी भर कैसे सीख सकते हैं, सीखना क्यों जरूरी है और क्यों सीखना आपको चाहिए। या
As you see, uh, today I'm uh, working as a coordinator of uh, our beautiful company. And uh, as well, I'm, I am a speaker and a coach in our company.
तो जैसे बता रही हैं कि आप जो है कोऑर्डिनेटर हैं स्पेन देश की, ठीक है, और जो है कोऑर्डिनेटर या come again you are the coordinator of Spain
Coordinator of Spanish language um, industry. So basically I'm working coordin like coordinate uh, work between uh, partners and the company in Spanish language. So with all Spanish partners.
so you you are the translator uh, between the between the company and the people
No, it's it's kind of like connection between the people and the company, organizing the work.
okay okay तो आप बता रही हैं कि आप कोऑर्डिनेटर हैं स्पेनिश लैंग्वेज में और कंपनी और अपने लोगों के बीच में कोऑर्डिनेशन का काम करती हैं। कंपनी ने इससे ऑथराइज कोऑर्डिनेटर कंपनी ने एक पद है जिससे डेजिग्नेट कर रखा है मैम को। और ये अपने जो स्पेनिश जो इनका समुदाय है, इनके जो लोग हैं चाहे वो इनकी टीम से हो, चाहे किसी भी टीम से हो, उनका कोऑर्डिनेशन, उनका पूरा सामंजस्य बैठाने का काम है कंपनी के बीच में और अपने लोगों के बीच में। या।
Mm-hmm. We basically I'm working with uh, different. Uh, we work with different departments, and we we are planning different strategy for development our business uh, in better ways.
तो आपका काम है कि प्लानिंग करना और उस प्लानिंग को बहुत अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट करना अलग अलग स्तर पे जो है प्लानिंग बनाना, ठीक है, कंपनी के साथ बैठना, कंपनी के सारे कामों को जो है चैनलाइज करना और उसको प्लानिंग के तहत इम्प्लीमेंट कराना, ये आपका काम है। अलग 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 डिपार्टमेंट के साथ, जितने भी डिपार्टमेंट है उनके साथ कोऑर्डिनेशन करना ही आपका काम है।
Mm-hmm.
या।
Thank you. And uh, I want to share with you today that the education is the key for changing the, our lives.
और आप आज का जो टॉपिक आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करना चाहती हूँ वो ये है कि एजुकेशन जो है की ऑफ़ सक्सेस है, एजुकेशन है की ऑफ़ लाइफ है, एजुकेशन ही सफलता की कुंजी है, ज़िंदगी की जो चाबी है वो ज्ञान ही है।
This is, this is my life before the our project. So I definitely can say that my life now it's dividing in two parts, before and after.
तो आप बता रही हैं कि इस प्रोजेक्ट में आने से पहले ये आपकी ज़िंदगी थी और आपकी ज़िंदगी अब दो भाग में डिवाइड हो चुकी है, इस प्रोजेक्ट में आने से पहले की ज़िंदगी और इस प्रोजेक्ट में आने के बाद की ज़िंदगी।
I was working in the bar industry and uh, I always uh, uh, working with the people and I really like my, my ex job because it's always communication skill.
तो इससे पहले कि जो है इनकी बार टेंडर की ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी मुझे उन्हें काफ़ी पसंद थी क्योंकि उसमें लोगों से कम्युनिकेशन करने का, लोगों से संवाद करने का बहुत मौका मिलता था और बहुत अच्छे संस्मरण है इनके उस उस ज़िंदगी से भी।
The on the this this job it's uh, give me opportunity to travel around the world and see different countries, work in different countries because bartendering job you can find in any country, easy.
आप बता रहे हैं कि आप इससे पहले जो बार टेंडर की जॉब करती थी तो बार टेंडर की जॉब की वजह से इनको पूरी दुनिया घूमने का मौका मिलता था, पूरी दुनिया में ये ट्रैवल कर सकती थी क्योंकि बार टेंडर की ज़रूरत हर देश को होती है, इसलिए इनको ये जॉब पसंद थी क्योंकि इनको बहुत घूमने का मौका मिलता था, हर देश में जाने का मौका मिलता
But the only what is was missing, it's a time, time with your family. I couldn't go often to my country because I am from Latvia. And I, in that moment, I was living in London. So I only have a one, uh, one, once, once a year, um, how to say, I only have uh, opportunity to visit my country once a year.
था। सो, आप आप बता रहे हैं कि आप ओरिजिनली लातविया कंट्री से हैं जो रशियन जो सोवियत संघ का एक हिस्सा है हिस्सा है और उसके बाद जो है आप स्पेन में मतलब गई और लातविया से स्पेन में गई और स्पेन से फिर इन्होंने जो है ये काम करना शुरू करा और और अपनी फैमिली से जो है बहुत कम इनका मिलना हो पाता था क्योंकि ज़्यादातर ट्रैवलिंग में रहती थी, ज़्यादातर घूमना फिरना रहता था, तो इसलिए अपने परिवार से मिलना बहुत मुश्किल से ही हो पाता था। तो इस तरह की ज़िंदगी थी इनकी पहले। या।
So when we work for someone, we, we build someone goals, someone objectives, someone's dreams.
तो जब हम कोई काम समवन्स और
Somebody, somebody, somebody dreams and there's someone's uh, uh, goals. Like when we work for someone, we're not building our dreams, we're building someone else's dreams.
या ओके या, या तो आप बता रही हैं कि जैसे जब आप कहीं नौकरी करते हैं, कहीं काम करते हैं, तो आप उन दूसरे के व्यक्ति, दूसरे के सपनों को दूसरे के गोल्स को पूरा करने के लिए काम करते हैं। आपका कहने का मतलब है जैसे मैं पहले, जैसे ही आप पहले नौकरी करती थी तो आप अपने लिए काम नहीं करती थी, आप दूसरे के लिए काम करती थी और आप अपने ड्रीम्स और अपने सपनों को पूरा करने के लिए काम नहीं करती थी। आप जो सपने पूरे होते थे वो दूसरे व्यक्तियों के सपने पूरे होते थे, जिसके लिए आप काम करती थी, जिसके लिए आप नौकरी करती थी, उनके सपने पूरे होते थे। तो वो लोग जो है उनको सफलता मिलती थी, ना कि आपको सफलता मिलती है।
So someone else, our boss, our managers, right, who is someone above, above the us and the professional level, they are deciding for us when we're gonna take day off, when we're gonna see our family, when we're gonna take a holiday.
सो आप बता रही हैं कि जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हो तो आपका कोई ना कोई मैनेजर होता है, कोई ना कोई बॉस होता है जो आपके ऊपर होता है और आपको उनके अनुसार काम करना पड़ता है। वही डिसाइड करते हैं कि आप कब जाओगे, कब छुट्टी लोगे, कब नौकरी पे जाओगे, कब नहीं जाओगे, कब आपको ऑफ़िस आना है, नहीं आना है। आपको उन्हीं के अनुसार अपनी दिनचर्या बनानी पड़ती है, उनके डिसीजंस ही अहम होते हैं। आपका अपना कुछ भी नहीं चलता है वहाँ पर, आपको हर काम में उन्हीं की राय मशवरा या उन्हीं का आदेश मानना पड़ता है।
So when I found out about the project, Armand Murnieks, he showed me this opportunity.
तो मैंने पहली बार जब ये प्रोजेक्ट सुना आर्मंड मुनरिक से और जब उन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दिखाई
Yeah, in the beginning, I, I joined the company just for fun, to, to, to see something different, to know something different, and maybe meet new people.
और जब पहली बार मैं मिली थी आर्मंड मुनरिक से, आर्मंड मुनरिक वो शख्सियत हैं जिनको हम पहले एक बार ला चुके हैं और जो कंपनी की आंद्रे हॉवर्थ सर के बाद फ़र्स्ट आईडी है, तो वही आपके स्पॉन्सर हैं। तो आंद्रे आर्मंड मुनरिक्स ने जब आपको इंट्रोड्यूस किया और पहली बार आर्मंड मुनरिक्स जो है आपको इस बिज़नेस में लाए, तो इनको लगा कि ये बहुत मतलब यहाँ तो बहुत फन है या यहाँ पर जो है बहुत मजा है कि और मैंने और आपने जो ये कंपनी ज्वाइन की थी मजे मजे के लिए ज्वाइन कर ली थी कि घूमने फिरने को मिलेगा, आने जाने लोगों से बात करने को मिलेगा, जो इनका शौक भी है। तो इन्होंने इस पॉइंट ऑफ़ व्यू से इस कंपनी को ज्वाइन किया था। ये सीरियसनेस बिल्कुल नहीं थी इनके अंदर।
And I was, I was flying with him to Moscow and uh, I visiting different conference, first training what organized our company and together with Andrei Khovratov, where we have only 40 people.
तो मैं पहली बार जब गई तो मुझे मॉस्को मैं गई उनके साथ और मैं पहली बार जो है चालीस लोगों की कॉन्फ्रेंस में मुझे बैठने का मौका मिला, जिसको होस्ट कर रहे थे आंद्रे हॉवरतोव सर, और उन लोगों के साथ मुझे बैठने का मौका मिला और समझने का मौका मिला। तो आ, आ, मैं आर्मंड मुंड्रिक्स के साथ पहली बार उस मीटिंग में शामिल हुई और रशिया में आंद्रे हॉवरतोव की मीटिंग में शामिल हुई।
So when I was coming to events, I see that uh, the people who I was talk, I was with the people who I was talking sitting uh, on the seat. Next time when I came to our next event, they was already on the stage.
और मैंने ये देखा कि जिन लोगों के साथ मैं उस 40 लोगों के इवेंट में जिसको होस्ट कर रहे थे आंद्रे हॉवरतोव सर, उस इवेंट में मैं जब गई और मैं शामिल हुई तो जो लोग मेरे आजू बाजू बैठे हुए थे, जो लोग मेरे पड़ोस में बैठे हुए थे, अगली बार मुझे वो लोग स्टेज पे दिखाई दिए, तो मुझे बड़ी हैरानी हुई।
It was 2015, 2016.
ये 2015 और 2016 के दरमियान की बात है।
So each time when I was coming, like years is passing and my life it didn't change. I still work in the bars, but the people who is was with me sitting on this conference, their life is changed completely.
तो जब मैं 2000 2015 की ये बात है जब मैं उस कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया था और जब 2016 में जब मैंने कभी दोबारा एक कॉन्फ्रेंस में गई तो मैंने देखा कि जो लोग मेरे सीट के बराबर में बैठे हुए थे उनकी तो पूरी ज़िंदगी चेंज हो चुकी थी। वो स्टेज पे दिखाई देने लगे थे और उनकी ज़िंदगी में बहुत महत्वपूर्ण और अहम बदलाव आ गए थे और मैं अभी तक वही कर रही थी जो मैं पहले करती थी, वही बार टेंडर का काम, वही बार में जो है जो है मतलब एक वेटर का काम या जो भी मेरा काम था, मैं वो काम कर रही थी लगातार। और दुनिया भर में और जितने भी लोग मेरे बराबर में बैठे हुए थे, उन लोगों को उन लोगों को मौका मिल चुका था, वो एक स्टेप अहेड आ चुके थे, वो एक स्टेप आगे आ चुके थे और स्टेज पे वो लोग मतलब उनको बोलने का मौका मिल गया था और उनकी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल चुकी थी।
I was so proud of Armand when I see him on the stage after all difficult times what he passed through their lives.
और मैं बहुत खुश होती हूँ जब मैं आर्मंड्स को देखती हूँ, आर्मंड मुनरिक्स को देखती हूँ, क्योंकि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत संघर्ष किया है, बहुत डिफ़िकल्ट समय देखा है, बहुत बुरा समय देखा है। और जब मैं उन्हें देखती हूँ तो मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं आर्मंड्स को आज स्टेज पे देखती हूँ और बोलते हुए देखती हूँ।
And I say, I want to be like him. I want to be like Mila. I want to be there on the stage. I want this life.
और या और आ, मुझे उनको देख के लगता है कि मुझे भी आर्मंड मुनरिक्स की तरह होना चाहिए, मुझे भी मिला की तरह होना चाहिए, मैं भी उनकी तरह स्टेज पे आना चाहती हूँ। तो तो आ, मैं भी हमेशा से प्रयास करना चाहती थी, उनकी तरह बनना चाहती थी। और क्योंकि मैं आर्मंड और मिला से मिला को हमेशा देखती थी क्योंकि वो बहुत शुरू से इस कंपनी में जुड़े हुए हैं, तो उनको मैं देखती थी वो लोग स्टेज पे हैं, सक्सेसफुल हैं और स्टेज पे आके बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन देते हैं, बोलते हैं, तो मैं भी उन्हीं की तरह बनना चाहती थी।
Because, because come back to, to life what I have, be a bartender, I can do it anytime. But to learn something new, you have only once this opportunity to become a part of the association, the new economic evolution of the world.
Keep the sentence <laughs> short. So yeah, yeah, yeah.
<laughs> I will try.
So repeat it again.
So to come back, come uh, to to be a bartender and to come back to my life, to be as a bartender, I can do it anytime. But to try something new, learn something new, and become a part of a new economic evolution of the world, this is one's one's life, uh, once uh, once lifetime opportunity. <laughs>
या तो आप बता रही हैं कि आ, आ, उस समय मतलब मैंने ज़िंदगी में बदलाव ये आया कि आ, मुझे बाद में ऐसा लगने लगा कि बार टेंडर की नौकरी तो मैं ज़िंदगी में कभी भी कर सकती हूँ। पूरी ज़िंदगी में मैं कभी भी बार टेंडर की नौकरी कर सकती हूँ। लेकिन ये new economic evolution of the world की जो ये ग्लोबल पोर्टफोलियो की जो अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर जो चीज़ें मिल रही हैं, वो मुझे दोबारा कभी नहीं मिलेंगी। तो अपनी पुरानी ज़िंदगी में तो मैं कभी भी लौट सकती हूँ, मेरे पास हमेशा रास्ते खुले हैं, लेकिन ये अपॉर्चुनिटी एक बार निकल गई तो मेरे हाथ दोबारा कभी नहीं आएगी।
And I decide to change my life. My life now, it's completely different. It's always education, it's always training, always to know something new.
तो अब मेरी लाइफ पूरी तरह, मेरी ज़िंदगी पूरी तरह बदल चुकी है। अब मेरी पूरी ज़िंदगी में मुझे नॉलेज लेनी है, एजुकेशन लेनी है, ट्रेनिंग लेनी है। मैं सीखना कभी बंद नहीं करना चाहती कि क्योंकि सीखने से ही हम आगे बढ़ सकते हैं और ज़िंदगी में कुछ कर सकते हैं।
I never thought that I will have opportunity to visit your beautiful country and to become a guest speaker in the front of 20,000 people on, on the stadium.
और इसी वजह से, इसी वजह से मुझे अपॉर्चुनिटी मिली, इसी सिस्टम की वजह से मुझे अपॉर्चुनिटी मिली बीस हज़ार लोगों के समक्ष जाने की। बीस हज़ार लोग जो पूरी दुनिया से आए हुए थे, ब्यूटीफुल देश के अंदर, आप जैसे आपके भारत देश के अंदर मुझे मौका मिला, आपके कंट्री के अंदर मुझे एज अ स्पीकर बोलने का मौका मिला और मैंने अपना प्रेजेंटेशन आधे से एक घंटे का प्रेजेंटेशन करा। इसमें पूरी दुनिया के लगभग बीस हज़ार लोगों ने लाइव मुझे सुना और हज़ारों लोगों ने मुझे इंटरनेट के माध्यम से सुना।
I pass like a five master profi in our companies in different countries.
मैं या और मैं दोस्तों मैं पाँच बार मास्टर ट्रॉफी का प्रोग्राम कर चुकी हूँ अलग अलग देशों में। मैं पाँच बार मास्टर ट्रॉफी का प्रोग्राम कर चुकी हूँ अलग अलग देशों में, अलग अलग भाषाओं में।
I'm trying to learn everything what I can in this company, the history, the education part, the business part, the investment part.
और दोस्तों मैं इस कंपनी से बहुत कुछ सीखा है और बहुत कुछ सीख रही हूँ और बहुत कुछ सीखती रहूँगी। इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट मैंने इस कंपनी से सीखा, शिक्षा मैंने इस कंपनी से ली, ट्रेनिंग मैंने इस कंपनी से ली, ठीक है, बिज़नेस कैसे करते हैं ये मुझे इस कंपनी ने बताया। तो ये ही कंपनी मेरे लिए सब कुछ है क्योंकि मैंने बहुत कुछ इस कंपनी से सीखा है।
I didn't have opportunity to study when I was a little because I start to uh, um, work from like 13 years old time.
और आ, आ, मैं मैं अपनी ज़िंदगी में मैंने बहुत छोटे उम्र से काम करना शुरू कर दिया था। मैं तेरह साल की उम्र में तेरह साल की उम्र में जो है मैंने काम करना शुरू कर कर दिया था। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी।
But in this company, it doesn't matter which family, uh, which family you come from or what kind of education you have, you can learn everything here from zero.
और इस कंपनी में कोई मायने नहीं रखता कि आपकी फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आप किस रिलीजन, किस कास्ट से आते हो, किस समुदाय से आते हो, किस देश से आते हो, ठीक है, आप कुछ आपकी एजुकेशन क्या है, आप पढ़े लिखे हो या नहीं हो, इससे कोई मायने नहीं रखता, ठीक है। तो ये चीज मुझे यहाँ पर बहुत बेस्ट लगती है और इसलिए मैं इसमें हूँ आज।
And as well, we have an amazing opportunity to earn money and to become a business owner, to, to sit at home and working from our homes.
और इस ब्यूटीफुल अपॉर्चुनिटी में मैं घर से बैठ के काम कर पा रही हूँ, घर से बैठ के बिजनेस कर पा रही हूँ, इस ब्यूटीफुल अपॉर्चुनिटी में, इस ब्यूटीफुल बिजनेस में, और घर से बैठ के ही मुझे सारी चीजें मैं घर से बैठ के इंटरनेट के माध्यम से मैनेज कर पाती हूँ।
You know, you all know that it's now it's a bit difficult time in all the world, everyone sitting at home.
और आप जानते हैं कि इस समय दुनिया बहुत बहुत बड़ी त्रासदी से गुजर रही है, सब लोग घर पे बैठे हैं, लॉकडाउन है और सब लोग घर पे बैठे हैं और घर से ही काम कर रहे हैं।
Many people lose the jobs, and this is mean that they lose their, their income, monthly income.
और बहुत सारे लोग अपनी नौकरी खो चुके हैं और इसका मतलब है कि वो लोग अपनी नौकरी खो चुके हैं और अपनी आजीविका चलाने का साधन भी खो चुके हैं, उनके पास कोई साधन नहीं है कि वो अपना जीवन यापन आगे कर पाए।
I believe that each person has to learn how to create them plan B, to be prepared for anything what it could be happen.
और आ, लोगों को तैयार रहना चाहिए अपना प्लान बी बनाने के लिए, क्योंकि प्लान बी भी लोगों की जिंदगी में होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ज़िंदगी में कभी भी किसी के साथ ऐसी सिचुएशन, ऐसी स्थिति आ सकती है, तो लोगों को हमेशा पास प्लान बी भी तैयार होना चाहिए।
We have to learn how to become financial freedom, financial free.
और आ, हमें हाँ, और हमें जानना चाहिए कि हमें फाइनेंशियल फ्रीडम कैसे प्राप्त करनी है, वित्तीय स्वतंत्रता कैसे हमें उसको हासिल करना है, ये हमें पता होना चाहिए, बहुत जरूरी है।
Because if not the crisis what we have in the in the world, it could be anything. For example, robotization, it's a problem.
या और ये आ, सिर्फ आज जो लॉकडाउन की स्थिति और कोविड नाइनटीन की वजह से जो स्थिति उत्पन्न है, सिर्फ यही एक समस्या नहीं है जो दुनिया में आ सकती है। आने वाले टाइम में रोबोटिज्म भी होता जा रहा है, यानी रोबोट्स जो है, रोबोट्स जो है वो मानव की जगह लेते जा रहे हैं, मानव को रिप्लेस करते जा रहे हैं। आने वाले टाइम में दुनिया रोबोट्स पे, मशीनों पे, कंप्यूटर पे, टेक्नोलॉजी पे डिपेंड होती जा रही है, जिससे आम इंसान की जो नौकरियाँ खत्म होती जा रही हैं। तो ये भी एक अनदेखी समस्या है जो आ रही है, जिसके बारे में हम लोग अभी विचार नहीं कर रहे हैं।
Lots of professional will disappear very soon because they're because of the robotization.
और बहुत सारे लोग जो प्रोफेशनल जितने भी हैं, जो कामगार लोग हैं, वो अपनी जो है नौकरियाँ खोतो जा नौकरियाँ खोते जा रहे हैं खोते जा रहे हैं और बहुत सारे लोगों की नौकरियाँ आने वाले भविष्य में चली जाएँगी क्योंकि रोबोटिज्म आता जा रहा है। लोग जो काम कर रहे हैं खेती बाड़ी का, नौकरियों का, पैकिंग का, सप्लाई का, प्रोडक्शन का, वो सारा काम अब रोबोट्स करते जा रहे हैं धीरे धीरे तो लोगों की नौकरियाँ खत्म होती जा रही हैं।
Well, it's, it is it is a good things as well, because for me, I think that we not come to this world, we not burn to just uh, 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 burn, pay the bills and die. <laughs>
तो कम again
we, we didn't, we, we didn't, for me, I think it's a good thing as well, robotization, because robot will be doing our jobs. So we don't come to this world to pay the bills and die, right? <laughs>
तो आप बोल रही हैं कि ये बहुत एक अच्छी बात भी है कि रोबोट्स होते जा रहे हैं, क्योंकि हम इस ज़िंदगी में जो आए हैं, वो पैदा होकर जो है सिर्फ़ काम करने के लिए नहीं आए हैं और काम करने के लिए फिर मरने के लिए नहीं आए हैं, ठीक है? हम यहाँ कुछ और करने के लिए आए हैं।
So what we need to do, we need to learn the new skills, new technology, new innovations.
तो हम यहाँ पर आए हैं नया कुछ सीखने के लिए, नई जानकारी लेने के लिए, नई टेक्नोलॉजी जानने के लिए, नई इनोवेशन जानने के लिए, दुनिया में क्या नया हो रहा है, हम वो जानने के लिए आए हैं, ना कि सिर्फ़ एक आम आदमी की तरह पैदा होकर काम करके मरने के लिए।
Mm-hmm. Because soon the, ki- the kids, what they study now in the school, they may be not gonna use the, this knowledge when they will be become adults.
Come again?
It, the, the, the kids now, they are learning in the school some professional, which is not gonna be exist. So they may be not gonna use this knowledge. You know, the, the, the kids.
Yeah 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 I understand I understand because आप बता रही हैं कि जैसे uh, छोटे जैसे uh, बच्चे जो होते हैं, जैसे आज जो बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं, ठीक है, आज अगर वो पढ़ाई अपनी खत्म करेंगे तो कोई ज़रूरी नहीं है कि उनको भविष्य में नौकरी मिल पाएगी, ठीक है, क्योंकि जो सिचुएशन आ रही है उस हिसाब से आने वाले टाइम में जो बच्चे आज पढ़ लिख रहे हैं उनको आगे नौकरी मिले, है ना, और प्रोफेशनल स्टडीज वो करेंगे, अपनी महँगी पढ़ाई करेंगे और उनको नौकरी मिले, ये कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि दुनिया बहुत तेजी से बदल रही है।
Our future it will be different. The people will learn every day and for all life.
और दोस्तों अब दुनिया बहुत तेजी से चेंज हो रही है, बहुत दुनिया तेजी से बदल रही है, क्योंकि हमें हर दिन नया कुछ सीखना है पड़ता है और नया कुछ इम्प्लीमेंट करना पड़ता है। तो अगर हम इसमें ऐसा नहीं करेंगे तो हम पिछड़ जाएँगे।
So if before, for example, when we was going to the school, we get the professional and professional, and then we work for this professional all our lives. It's not gonna happen anymore.
तो जैसे Come again.
We like, you know, standard education, it's when the kids are going to the school, get some professional, so learn some professional, and then working with this profession all life. It's not going to happen anymore.
Right तो आप बता रही हैं कि जैसे नॉर्मली होता क्या है कि बच्चा स्कूल जाता है और वहाँ पर कोई स्पेशल स्टडीज़ लेता है और कुछ प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन लेता है, फिर उस दिशा में नौकरी करना, उसी दिशा में काम करना शुरू करता है, तो ये चीज़ हमेशा नहीं होने वाली, क्योंकि दुनिया बहुत तेज़ी से बदल रही है, आने वाले टाइम में नौकरियाँ होंगी नहीं तो वो बच्चा करेगा क्या?
Mm-hmm. So now people will learn every day new skills, new things they will implementing in the life, and they need to learn again and again uh, till the the the, the um, pension.
Uh, तो या तो या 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 तो दो, दोस्तों आज जो है लोगों को हमेशा नया सीखना पड़ेगा, नई नई इन्वेंशन लेनी लेके आनी पड़ेगी, नया ज्ञान लेना पड़ेगा, नई नॉलेज लेनी पड़ेगी, नई स्किल डेवलपमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो नहीं करेंगे तो दुनिया इतनी तेज़ी से बदल रही है कि वो दुनिया के साथ कदम मिला कदम ताल मिला के नहीं चल पाएँगे।
So now, now people learning every day, every day they need to learn new skills. I want to show small video. I want to show small video, okay? It's gonna be like a couple minutes. And uh, I hope that um, many people understand English, huh?
और मैं आ, अब मैं एक छोटी सी वीडियो चलाने वाली हूँ जो कुछ मिनट्स की है और ये इंग्लिश में होगी और मैं उम्मीद करती हूँ कि काफी लोग इसमें इंग्लिश समझते होंगे। And if it is not understand by in English then you can explain, then I can translate it at the end.
Okay.
Yeah, please play.
Our world is undergoing fundamental and disruptive change technological, organizational, demographic, climatic, presenting new challenges to the future of work. These global megatrends are having a profound impact on skills. Many of today's skills won't match tomorrow's jobs, and skills acquired today may quickly become obsolete. The concept of lifelong learning has been around for decades, and the ILO has adopted numerous normative instruments and policies related to lifelong learning. But the unprecedented transformation underway is redefining its terms and giving it new importance.
In the old days, we could say, let's go to school, get qualified for a job, enter the labour market, and that's the job of learning done. We need people to learn how to learn because learning is going to be a feature of the transitions they're going to go through throughout their lives.
Lifelong learning affects us all. It is central to managing the transitions we face over the life cycle, from early childhood and basic education to adult learning and upskilling and reskilling to take advantage of change. It is a global concept applying to developed and developing economies.
And it requires the active engagement and support of governments, employers, and workers. How do we adapt lifelong learning to our new reality? There's no one-size-fits-all strategy, but there are things we can do. Develop foundational and core work skills. Coherent and affordable financial and non-financial incentives. Improve vocational guidance and labor market data. Recognize both formal and informal skills learning. Improve coordination. And ensure equitable access to learning. Today, there is renewed interest in lifelong learning. It's a major goal of the United Nations Agenda for Sustainable Development. And the Global Commission on the Future of Work has called for formal recognition of an entitlement to lifelong learning. Ultimately, lifelong learning is the key for people to be able to benefit from new ways of working, and it will light the path on our journey to a brighter future of work.
Okay? Okay. <laughs> So this video, it was a, a very good explanation that the uh, we need to learn always new skills, new things, new professional.
तो ये वीडियो में दिखाया है कि हमें हमेशा नई चीज़ सीखनी चाहिए, नई नॉलेज लेनी चाहिए, नई लर्निंग लेनी चाहिए और कभी भी किसी भी चीज़ को सीखने से पीछे नहीं हटना चाहिए।
We need to be an inspiration for other people. We need to show them by example how they can be, how they can live a better life.
और इसमें ये दिखाया गया कि कैसे हम लोगों के लिए एग्ज़ाम्पल बन सकते हैं और लोगों के लिए बेहतर बेहतर उदाहरण बन सकते हैं। अगर हम नया रेगुलर सीखते रहेंगे तो लोगों को इसका उदाहरण आएगा, लोगों को आ, मतलब हमसे इंस्पिरेशन मिलेगी,
So we need to shifting our mindset
जिससे कि हमारा जो है माइंडसेट चेंज होगा, ज़िंदगी को देखने के लिए, अपॉर्चुनिटी को देखने के प्रति हमारा माइंडसेट चेंज होगा।
and shifting our system.
और हम अपना जो सिस्टम सिस्टम है भविष्य में उसको भी हम शिफ्ट कर सकते हैं, उसको भी चेंज कर सकते हैं।
So how the, the Warren Buffett says, the best investment you can make is investment in yourself. The more you learn, the more you earn.
तो वॉरेन बफे जो दुनिया के सबसे बड़े निवेशक हैं वो भी यही कहते हैं कि जो सबसे बढ़िया इन्वेस्टमेंट है जो आप कर सकते हैं, जो सबसे बढ़िया निवेश है वो जो आप कर सकते हैं वो निवेश है आपके अपने में, क्योंकि उसी निवेश से आप लगातार सीखते रहते हैं।
And uh, as, as I say before, that uh, educational process, it will be uh, totally different. It's like you invest, you earn, and then you learn again. You learn, you like how to say, you invest in your education, you learn, and then you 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 get something from from this, like you earning, and then you do it this again. So investing in education, learning, and earning. <laughs>
तो आप बता रही हैं कि अगर आप इन्वेस्ट लर्निंग में यानी uh, सीखने के अंदर आप निवेश करते हैं तो उसमें आपको सीखने को मिलता है और आप दोबारा से सीखते हैं, दोबारा से उसमें निवेश करते हैं, दोबारा से सीखते हैं, तो ये प्रोसेस हमेशा चलता रहता है। Can you Galina, can you repeat it again? This this
Basically, it's going to be the system like um, how I say before, before people go to school, get the uh, professional and working all life with this professional. Now people will learning every day, earning different things, and then learning again, and then earning again, you know, new things, new skills, new jobs.
बिल्कुल। या तो दोस्तों, या पहले पहले क्या होता था कि लोग एक ही प्रोफेशन में रहते थे और एक ही प्रोफेशन को पूरी ज़िंदगी भर करते थे, तो एक ही तरह की नौकरी करते थे और पूरी ज़िंदगी भर उस नौकरी को नौकरी को जीते थे, उसी नौकरी में काम करते थे।
<laughs>
लेकिन आज परिस्थितियाँ बदल चुकी हैं। आपको रेगुलर कुछ ना कुछ नया सीखना है, कुछ नया सीखकर उसको इम्प्लीमेंट करना है, ठीक है, उस उससे अपने सीखने में निवेश करना है और सीखने के बाद फिर दोबारा से अपनी ट्रेनिंग करनी है, क्योंकि जब तक आप सीख कर उसको इम्प्लीमेंट करते हैं फिर कुछ ना कुछ चीजें बदल जाती हैं, तो अगली बार आपको फिर से उसमें कुछ ना कुछ सीखना पड़ता है। तो ये प्रोसेस हमेशा चलता रहता है। आप लगातार सीखते हो, इंप्लीमेंट करते हो, फिर सीखते हो, फिर इंप्लीमेंट करते हो।
Now you can get a magister of any professional without previous education. So uh, uh, education available for everyone now. It doesn't matter if you have a red diploma before or previous education, you can start from zero and get the magister.
Magister,
Magister, it's uh, like baccalaureate, baccalaureate, you know, um, um, I don't know how to, it's like a top, you know, in the college, in um, in college, it's uh, basically the top, top level when you are get the magister.
principal, principal
Like a master, you can get the master, yeah?
must, yeah yeah. So repeat again the whole sentence.
So uh, now with education, like education, um, education is available for anyone. You don't need to be like, uh, you don't need to learn 12 years in the school to become a master, to get the master degree, for example. You can start from zero now, in couple years, you will get the master degree.
Uh,
<laughs> My English is not that good, <laughs> you know, to as well <laughs> to explain.
no, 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 no. तो दोस्तों आप बता रही हैं actually I am taking help from my wife she is sitting nearby me yeah so uh, every time when uh, some words are not uh, understandable because of the language difference so so she used to assist me.
Uh-huh.
So आप बता रही हैं तो आप बता रही हैं कि कि आप जो है या आप पहले पहले क्या होता था दोस्तों कि जो है आप बता रहे हैं कि पहले हमें मास्टर डिग्री लेने के लिए यानी कुछ पढ़ाई करने के लिए बहुत सारी पढ़ाइयाँ करनी पड़ती थी, बहुत सारे लेवल ऑफ़ कोर्सेज करने करते थे, तब हम मास्टर लेवल की डिग्री पर जा पाते थे।
Amazing.
लेकिन और बहुत में बहुत सारे साल लग जाते थे, बहुत सारे, बहुत सारा समय लग जाता था, लेकिन अब सिनेरियो पढ़ाई का पूरी तरह चेंज हो गया है। अब जो है एक पर्टिकुलर छोटी छोटी फ़ील्ड में ही हम मास्टरी कर सकते हैं और पढ़ लिख कर जो है आगे बढ़ सकते हैं छोटे छोटे कोर्सेज करके उसमें आगे बढ़ सकते हैं।
Mm-hmm. And now you see a very good example with this three academy, online academy, where which is like very easy. You sign up and you can learn and you can get education. And some of them open in 2008, 2010, 2012.
तो आप बता रहे हैं कि अब इस तरह की कुछ ऑनलाइन अकेडमीज खुल गई हैं, ठीक है, जो 2008 में, जो 2010 में 2012 में खुली हैं और इन अकादमी ने पूरी, इन अकादमी जो ऑर्गेनाइजेशन है, एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने पूरी दुनिया में अपना जो है परचम लगाया है और इन जो इन प्रोग्राम्स के, इन अकेडमी से आप ऑनलाइन इनको सब्सक्राइब करके ऑनलाइन कोर्सेज आप इनसे सीख सकते हैं।
And as you know, that in new economic evolution of the world, we have three important pillars.
और जैसे कि आप जानते हो, जानते ही होंगे कि हमारे new economic evolution of the world यानी विश्व के नए आर्थिक विकास हमारी कंपनी में तीन मुख्य स्तंभ हैं और वो है education
Yeah.
education co-ownership and business.
And business, exactly. Education is the key. Education is the base of uh, co-ownership. It's a base of business.
तो दोस्तों इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि जैसे कि हमारे बिज़नेस में भी विश्व के नए आर्थिक विकास में तीन मुख्य स्तंभ है, एजुकेशन, को ओनरशिप एंड बिज़नेस। लेकिन उसमें मुख्य जो स्तंभ है जिसके ऊपर को ओनरशिप और मार्केटिंग यानी बिज़नेस जो है टिका हुआ है, वो है एजुकेशन। पढ़ाई ही नींव है, शिक्षा ही मेन नींव है। अगर आपने शिक्षा को इग्नोर करा तो आप को ओनरशिप और बिज़नेस में आप कभी भी कामयाब नहीं हो पाएँगे।
Exactly. You can learn, you can have a lot of lots of money. You can win the lottery and you can have a lot of money. But if you don't know how to manage this money, you will lose it very quickly.
बहुत अच्छी बात कही आपने कि जैसे कि आप अगर कोई अपनी ज़िंदगी में लॉटरी जीत लेते हो तो लॉटरी से आप बड़ा पैसा तो जीत लेते हो, लेकिन अगर आपको उस पैसे को मैनेज करना नहीं आएगा तो बहुत जल्दी उस पैसे को आप लूज कर दोगे, यानी पैसे को खो दोगे। तो बेसिक बात है कि आपको उस पैसे को मैनेज करना आना चाहिए, और वो मैनेजमेंट कहाँ से आएगा? वो मैनेजमेंट वित्तीय साक्षरता से आएगा, फाइनेंशियल एजुकेशन से आएगा, फाइनेंशियल ट्रेनिंग और नॉलेज से आएगा।
That's why Andrei Khovratov in 2011 opened Academy of Private Investor,
और इसीलिए एंड्री हावर्तव सर ने 2011 में एकेडमी ऑफ प्राइवेट इन्वेस्टर की स्थापना की।
because he understand that the he see the his goal to creating global investment portfolio, and he understand when the people get lots of money, they need to know this knowledge, how to save it and duplicate it, this money.
उन्होंने जब इसकी स्थापना की तो उन्हें मालूम था कि इस वित्तीय साक्षरता को लेते हुए और ग्लोबल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो की जब उन्होंने स्थापना करने का मिशन बनाया, उन्हें मालूम था कि बहुत सारे लोग इसके थ्रू अमीर बनेंगे, रिच बनेंगे, लेकिन उनको ये ज्ञान भी होना चाहिए कि उस पैसे को कहाँ कैसे निवेश किया जाए, कहाँ कैसे लगाया जाए, क्योंकि जब लोगों को ये नहीं बताया जाएगा तो यहाँ से कमाई करने के बाद भी वो उस पैसे को खो देंगे, बहुत लंबे समय तक अपने पास नहीं रख पाएंगे।
And over 100,000 of students get uh, receive the education through the Academy of Private Investor.
और उनके इस एकेडमी ऑफ प्राइवेट इन्वेस्टर के थ्रू एक लाख से ज्यादा स्टूडेंट जो है, जो है ट्रेनिंग ले चुके हैं और एक लाख से ज्यादा स्टूडेंट जो है फाइनेंशियल एजुकेशन और फाइनेंशियल ट्रेनिंग लेके समृद्ध बन चुके हैं।
And Andrei Khovratov, he creates of the educational packages, which is based on his own experience.
और आंद्रे हावरतव ने एजुकेशनल पैकेजेस बनाए, ठीक है, जो उनके अपने खुद के संस्मरण में, उनके खुद के जो उनकी आपबीती थी, जो उन्होंने खुद एक्सपीरियंस किया था लाइफ में, उसके ऊपर उन्होंने ये एजुकेशन पैकेजेस उतारे।
Here we learn from the practical people who did this, not just to know how to do it, but they did it.
और यहाँ पर वो प्रैक्टिकल चीजें बताते हैं, उन लोगों के एक्सपीरियंस के थ्रू बातें बताते हैं, अपने एक्सपीरियंस के थ्रू बातें बताते हैं, जो उन्होंने प्रैक्टिकली अपनी लाइफ में झेला है, जो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में एक्सपीरियंस किया है, वो ही सारी बातें वो अपने यहाँ कोर्सेज में बताते हैं।
Mm-hmm. And uh, Genio Finance, the business simulation, business simulator, it's one of the best uh, game where you can see and you can try your knowledge as a life experience.
और आप बता रही है बिज़नेस ऑफ़ उसी business of genius of finance business के बारे में जो एक बोर्ड गेम है, जो एक बिज़नेस सिमुलेटर है, जो आपको जो एक जैसे मतलब एक बोर्ड गेम है, ठीक है ना, जिसका एम है कि किस तरह से आप को आपके ड्रीम पूरे करे जाएँ और आप सर्कल ऑफ़ वेल्थ में आप आ सकते हैं। तो इसमें बताया जाता है कि क्या आप ज़िंदगी में गलतियाँ करते हैं और क्या वो गलतियाँ आपको नहीं करनी चाहिए। तो ये सारी जानकारी जो है इस बिज़नेस सिमुलेटर गेम में दी जाती है।
In the game of the uh, in the game of Genio Finance, you can uh, you can learn the financial skill and investment, investing,
और इसमें आपको इस जीनियस ऑफ़ फाइनेंस गेम में फाइनेंशियल लर्निंग आपको दी जाती है एंड
and investing,
या और इन्वेस्टिंग कैसे करनी है, यानी निवेश कैसे करते रहना है ज़िंदगी में, इसके बारे में आपको बहुत अच्छी जानकारी बताई जाती है।
communication and the teamwork,
और कम्युनिकेशन uh, यानी अपने लोगों से संपर्क कैसा होता है, होना चाहिए, और आपकी टीम वर्क कैसी होनी चाहिए, इसके बारे में इस जीनियस ऑफ़ फाइनेंस गेम में जानकारी दी जाती है।
and generation of new idea through, through fun and repetition and action.
और इसमें नए नए आइडियाज़ भी निकल के आते हैं, क्योंकि और ये बहुत एक बहुत ही आकर्षक और एक बहुत आनंददायक और ये बहुत मस्ती लेने वाली चीज़ है और बहुत फन लविंग चीज़ है। फन है मतलब इसमें, इसे करने में, क्योंकि इसमें आप सीखते भी हैं और अपनी गलतियाँ भी देखते हैं और सीखते भी हैं और सिखाते भी हैं। और
In the Academy of Private Investor, we learn not just how to work in our project, but to find any other interesting instrument and recognize the really real the instruments where we can participate.
Repeat again.
In Academy of a Private Investor, we learn not just how to work in our company, but how to diversify, do the verification, you know, to, to find the different instruments where we can participate.
तो आ, हम अपनी कंपनी में अकेडमी ऑफ़ प्राइवेट इन्वेस्टर में हम बहुत कुछ सीखते हैं। हम सीखते हैं कि किस तरीके से अपने पैसे को डाइवर्सिफाई किया जाए, अपने पैसे को बढ़ाया जाए अलग अलग सेक्टर में, अपने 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 ही कंपनी में नहीं, दूसरी दूसरी कंपनियों में भी इस पैसे को कैसे डाइवर्सिफाई करके लगा के ग्रो किया जाए, हम ये सीखते हैं।
And you, you can see that here it's a six jars, jugs for uh, wealth management. I'm gonna explain you now.
और देखिए यहाँ और यहाँ पर आप देख रहे हैं छह जार देख रहे हैं, जो कि जिसमें जो है जो वेल्थ मैनेजमेंट के छह जार आपको दिखाए जा रहे हैं, जिसके बारे में एक एक के बारे में मैं आपको बताऊँगी।
We, we learn in here one of the rules of private investor, you need to diversify your income.
और
Wherever you earn, you need to diversify.
और एक सबसे बड़ा पहला रूल है यहाँ पर कि जो भी आप अर्निंग कर रहे हैं उसको आप डाइवर्सिफाई करें। ये एकेडमी ऑफ़ प्राइवेट इन्वेस्टर का eight rules of private investor का पहला नियम है। निवेशक को, निवेशक का आठ नियम में से एक पहला नियम है कि अपने पैसों को डाइवर्सिफाई किया जाए, यानी अलग अलग सेक्टर में लगाया जाए।
Because normally people, they how they live the life, how they use the money. They earn and they spend.
और दोस्तों, लोगों को पता ही नहीं होता कि हमें अपने पैसे का क्या करना है। लोग नॉर्मली लोग पैसा कमाते हैं और उसे खर्च कर देते हैं, कमाते हैं और पैसा खर्च कर देते हैं। लोगों को पता ही नहीं होता एक्चुअली उन्हें करना क्या है।
But it's important to, for example, create six jugs, six bottles, find six bottles,
और दोस्तों ज़रूरी है हाँ ज़रूरी है कि हमें अपनी ज़िंदगी में अपनी अर्निंग को छह जार्स में डिवाइड करना चाहिए, छह बोतल के अंदर डिवाइड करना चाहिए।
and divide your income. For example, you earn $1,000 a month, for example.
और इसका उदाहरण है जैसे अगर आप हज़ार डॉलर एक महीने में कमाते हैं।
So 55% you will save it, you will put in the bottle and the jugs for regular monthly needs.
और अगर आप एक हज़ार डॉलर कमाते हैं तो उसमें से पचपन प्रतिशत आपको अपनी मंथली जो आप हर महीने पैसा कमाते हैं उसमें डालना चाहिए आपको, जो आपकी मंथली ज़रूरत है उसमें डालना चाहिए पचपन प्रतिशत पैसा अपनी कमाई का।
So 10% you will put it for luxury and lifestyle.
और दस परसेंट पैसा आपको लग्जरी में डालना चाहिए और लाइफस्टाइल में डालना चाहिए अपने आ, मतलब ऐशो आराम की चीज़ों में और जो है विलासता की चीज़ों में आपने दस प्रतिशत पैसा खर्च करना चाहिए अपनी कमाई का।
It could be a, a nice restaurant to eat a nice restaurant or buy some nice clothes.
और ये कुछ भी हो सकता है, ये ये आ, किसी बढ़िया फाइव मतलब अच्छे रेस्टोरेंट में लंच या डिनर करना या उसमें आ, करना वो भी हो सकता है, या कुछ बच, अच्छे कपड़े अपने लिए खरीदना वो भी हो सकता है।
10% you saving for financial freedom.
और 10 परसेंट पैसा आपको अपना वित्तीय स्वतंत्रता लेने में खर्च करना चाहिए।
The um, 10% for education and self uh, in, uh, development, improvement.
और 10 प्रतिशत पैसा आपको अपने स्वयं के विकास के लिए, पढ़ाई के लिए, अपनी साक्षरता के लिए और अपने अंदर जो है स्वयं के अंदर बदलाव लाने के लिए, सेल्फ इंप्रूवमेंट के लिए 10 परसेंट पैसा खर्च करना चाहिए।
10% for long-term investment.
और 10 परसेंट पैसा आपको दीर्घकालिक निवेश के लिए यूज़ करना चाहिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए यूज़ करना चाहिए।
And 5% you give to the charity. You help someone.
पाँच परसेंट पैसा आपको चैरिटी करना चाहिए, आपको दान करना चाहिए, आपको दूसरों की मदद करने के लिए पैसा देना चाहिए।
If you will do this with your income, you will see the different results.
और अगर आप इस तरह से अपनी इनकम को डिवाइड कर देंगे तो आप पूरी तरह से दूसरी मतलब हर तरह मतलब हर तरीके से आप डिफरेंट रिज़ल्ट आप पाएँगे।
If we talk about the education, invest in yourself and improvement, our company, Academy of Private Investor, offer us this opportunity.
तो अगर आप इस तरीके से करना चाहते हैं तो आ, हमारी कंपनी आपको एक ऑफ़र देती है या अपॉर्चुनिटी देती है। आप इस तरह की हमारी कंपनी में इस तरह की अपॉर्चुनिटी को आप देख सकते हैं।
In our uh, investment academy, we have um, in a private investor academy, we have different courses regarding to, we learn um, about investment, about the business, and about the self-development.
Come again.
In Academy of Private Investor, together with our teams, with our uh, partners, we learn business, we learn uh, self-education, and we learn investment.
तो हम अपने इस सिस्टम के साथ, अपनी कंपनी के साथ एजुकेशन भी लेते हैं, बिज़नेस भी लेते हैं और सेल्फ डेवलप हमारा सेल्फ डेवलपमेंट भी होता है। तो या Galina, can you repeat this point again?
Yeah, <laughs> sure. <laughs> Next time when you're gonna come to Spain, I'm gonna be the same. <laughs> um, so in the Academy of Private Investor, we're learning regarding to the business, investment, and self-development.
तो हमारी एकेडमी ऑफ़ प्राइवेट इन्वेस्टर में हम बिज़नेस सीखते हैं और इन्वेस्टमेंट कहाँ करनी है, कैसे करनी है, किन सेक्टर में करनी है, नहीं करनी है, कब करनी है, कब निकलना है, कब एंटर होना है, ये सीखते हैं। और सेल्फ डेवलपमेंट, हमारा जो स्वयं का जो विकास है, स्वयं के व्यक्तित्व का विकास है, सेल्फ डेवलपमेंट, वो भी हम सीखते हैं।
And as you see here, the people who participate in our VIP club, with, which we launched just a couple days ago,
तो आप अगर देखेंगे हमारी कंपनी में जो अभी वीआईपी क्लब, विप क्लब बोला आपने, वीआईपी क्लब जो अभी कुछ दिन पहले ही लॉन्च हुआ है,
The people get discount, big discount for all people who join the VIP club. They have amazing discount today for educational packages.
और जो वीआईपी क्लब लॉन्च हुआ है उसमें आप मतलब बहुत अच्छे तरह के डिस्काउंट मिल रहे हैं एजुकेशन पैकेज में अगर आप उस वीआईपी क्लब की सदस्यता लेते हैं और आप आप बहुत अच्छे डिस्काउंट ले सकते हैं एजुकेशन पैकेज में जो कंपनी हमारे उतार रही है।
And because, as I say in here, we learn from the practice.
We learn from
And as I say, as I say with the previously, that in here in academia, we learn from the practice, not from the theory. Uh, we, uh, with these packages, we become as well co-owners of global investment portfolio.
तो आ, हमारी इस कंपनी के अंदर हमें सिर्फ़ थ्योरेटिकल चीज़ें नहीं बताई जाती हैं हमें प्रमाणिक और प्रैक्टिकल चीज़ें बताई जाती हैं ठीक है? और आ, और प्रमाणिक और प्रैक्टिकल चीज़ें बताई जाती हैं और इसीलिए आपको ये कोर्सेज जो है ये ऑफ़र किए जा रहे हैं।
Exactly. So we're not just to teach how to be, uh, how to create our investment portfolio, but we give the opportunity people to participate in our investment portfolio, which is made already. <laughs> So, you know, like when you learn, when you learn by, uh, to invest, you learn how to create your investment portfolio. Yeah. In here, we give the investment portfolio already made it. You just join it.
Right so हाँ बिल्कुल बहुत अच्छी बात बताई कि हमारे इस आ, हम अपनी नॉर्मल ज़िंदगी में अपना इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो अपने आप बनाते हैं कि हमें कहाँ पैसा निवेश करना है और हम यही चीज़ सीखते हैं। ये हम एकेडमी ऑफ़ प्राइवेट इन्वेस्टमेंट सीखते हैं आ, हमारे एकेडमी में सीखते हैं कि हमें अलग अलग पोर्टफोलियो बनाने चाहिए। लेकिन हमारी कंपनी हमें यहाँ पर ऑफ़र देती है कि हम रेडीमेड पोर्टफोलियो में निवेश कर दें। रेडीमेड पोर्टफोलियो जो हमारी कंपनी ने हमें बना के दे रखा है उस रेडीमेड पोर्टफोलियो में हम को ओनरशिप लेकर हम अलग अलग पोर्टफोलियो में निवेश कर सकते हैं।
By, by uh, participated in uh, Academy of Private Investor and participated in VIP Club, people becoming the co-owners of the global companies.
और वीआईपी क्लब में पार्टिसिपेट करने पे आपको को ओनरशिप मिल जाती है ग्लोबल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो की, जहाँ पर पूरी दुनिया के अलग अलग सेक्टर में अलग अलग बिजनेसेस में निवेश हो रखा है।
The VIP Club, it's an uh, amazing project with cre which creates Andrei Khovratov, and this is only another one project. We will have many more.
तो वीआईपी क्लब ये आंद्रे हावर्तव के द्वारा बनाया हुआ है और ये बिल्कुल एक अलग तरह का ये प्रोजेक्ट है जिसको आंद्रे हावर्तव सर ने बनाया है और ये या and
Yeah, we will have many more. Let's remember our history. Let's remember our history.
हमें जाननी चाहिए हमारी let's remember our history
History, yeah, our history, the company history.
तो हमें जाननी चाहिए हमारी कंपनी की जो uh, हमारी कंपनी की हिस्ट्री क्या है हमारी कंपनी का इतिहास क्या है ये हमें जानना चाहिए।
In 2011, Andrei Khovratov, he opened Academy of Private Investor with $1,500.
2011 में आंद्रे हावर्तव ने 2011 में आ, मात्र 11 पंद्रह सौ डॉलर से यानी लगभग सवा लाख रुपए से जो है अकेडमी ऑफ़ प्राइवेट इन्वेस्टर की स्थापना की।
In 2014, he opened the platform which is was working with multi-level crowd investing with $26,000.
और 2014 में उन्होंने मल्टी लेवल क्राउड इन्वेस्टमेंट के क्षेत्र में जो है काम करना शुरू करा और मात्र छब्बीस हज़ार dollar twenty twenty six thousand dollar का निवेश करके मल्टी लेवल क्राउड इन्वेस्टमेंट में 2014 में इस सेक्टर में काम करना शुरू किया।
Five years, this platform was working and supporting innovation transport technology.
पाँच साल तक उन्होंने इनोवेटिव ट्रांसपोर्ट टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में काम किया। पाँच साल तक हम आंद्रे हावर्तव ने इनोवेटिव ट्रांसपोर्ट टेक्नोलॉजी को बढ़ाया और उस क्षेत्र में काम किया।
In 2019, we opened program Crypto Unit with $12 million.
और 2019 में क्रिप्टो यूनिट प्रोग्राम का अवारण अनावरण किया गया, ओपनिंग की गई और बारह million, twelve million dollars
$12 million.
और ट्वेल्व मिलियन डॉलर से इसकी स्थापना की गई, जिसमें 20 से ज़्यादा पोर्टफोलियो में कंपनी ने कदम रखना शुरू किया।
And two days ago, we opened another project, VIP Club for private investor with 400, uh, $404 million.
और दो दिन पहले ही हमने वीआईपी क्लब का निर्माण किया, उस क्षेत्र में भी, उसमें भी अपना पोर्टफोलियो बनाया और जिसमें 404 मिलियन डॉलर का निवेश हमारी कंपनी ने कर रखा है।
Exactly. I see that someone put in chat, wow, from 26K to 12 million. Yes, it's correct.
Yes. तो मैं देख रही हूँ चैट में कि कुछ लोग लिख रहे हैं कि छब्बीस हज़ार डॉलर से 12 मिलियन डॉलर ये और नाउ 404 मिलियन डॉलर का ये पोर्टफोलियो बना लिया है। ये वाह ये बहुत बड़ी बात है। लोग मतलब मतलब लोग इस बात के लिए बहुत एक्साइटेड हो रहे हैं।
और मुबारकबाद दे रहे हैं।
It, the, it's a growth, growth, um, growth of our investment portfolio for 58% monthly.
और ये जो है अगर हम इसको देखें तो ये हमारी अट्ठावन प्रतिशत प्रति माह की ग्रोथ है हर महीने में।
And you know that uh, program of the crypto unit, it's divided in three parts, in three phases.
और जो हमारे ये जो हमारा पूरा पोर्टफोलियो, ये जो हमारा पूरा क्रिप्टो यूनिट प्रोग्राम है, ये तीन फ़ेज़ में डिवाइड है, थ्री फेजेस में डिवाइड है।
So first phase, it was last year from 2019, uh, 30th of March till 8th of January this year.
Okay, और जो पहला चरण था, पहला फ़ेज़ था, वो 30 मार्च से लेके आठ, तीस मार्च 2019 से लेके 8 जनवरी 2020 तक था।
And the people who was joining in first, the first phase, they can get their crypto unit uh, for 0.00050 cents.
और जब पहली बार जब ये क्रिप्टो यूनिट शुरू करी गई तो लोगों, लोग जो इसको ले पाए point zero zero zero
50
point zero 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 fifty units में इसे ले पाए, यानी लगभग बारह पैसे, point zero zero one five,
cents. Five zero.
point zero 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 five zero, या यानी यानी point triple zero five zero dollar में ले पाए।
Exactly. Uh-huh, correct.
Let me calculate in my Indian currency, just a moment,
Mm-hmm. 0 0.00050.
zero point zero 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 three zero
Yeah.
five zero into हो गया साढ़े तीन पैसे, हाँ? साढ़े तीन पैसे, पॉइंट जीरो थ्री सेवन। सो आप बता रही हैं कि point three seven five, no it's नहीं था,
Depends, depends of the package. It was the price, it was a, always different. The bigger package you get, the educational package, the more bonuses you have.
right, okay, या सो आप बता रही है कि जो है पॉइंट यानी लगभग तीन पैसे से पौने चार चार पैसे से जो है शुरुआत करी गई थी क्रिप्टो करेंसी, मतलब हमारे सीआरयू यूनिट के पैकेजेस की, और एक सीआरयू यूनिट पौने चार पैसे का उस समय पड़ता था, आज से एक साल तीस मार्च 2019 को। और ये डिपेंड करता था कि जितना बड़ा आप पैकेज लेंगे उतना ही आपको सस्ता मिलता था।
But with the knowledge and uh, with a great team of work, we, we pass to the second phase where we are now.
और नॉलेज के साथ हम लोग बढ़ते चले गए और इन्वेस्टमेंट के साथ और नॉलेज के साथ हम लोग बढ़ते चले गए और आज हम दूसरे फ़ेज़ में आ गए हैं, दूसरे फ़ेज़ में जो है हम लोग एंटर कर चुके हैं, सेकंड फ़ेज़ में एंटर कर
Now, and uh, as you know, two days ago, we changed the phase from the phase two, um, from the phase two, uh, stage two, sorry, <laughs> from the phase two, stage one, we go to phase two, stage two.
तो आप बता रही हैं कि आ, मात्र दो दिन पहले ही हम फ़ेज़ 2.1 से फ़ेज़ 2.2 में चले गए हैं, यानी अब हम फ़ेज़ 2.2 में चले गए हैं मात्र दो दिन पहले।
In the, in the phase two, stage one, our crypto unit price, it was roughly 10, 15 cents.
और आज के डेट में जो हमारी जो क्रिप्टो यूनिट की जो प्राइस है वो ten point one zero cent से लेके पॉइंट वन फाइव सेंट्स तक है, यानी पॉइंट फिफ्टीन सेंट्स तक हमारी जो है ये प्राइस बढ़ चुकी है। और आज से एक साल लगभग चौदह महीने पहले ये प्राइस जो शुरू हुई थी point triple zero five zero unit से शुरू हुई थी और आज हमारी पॉइंट वन फाइव सेंट पे हमारी प्राइस पहुँच चुकी है। पहले चरण से अब हम टू पॉइंट टू चरण में चल रहे हैं।
Exactly. And now we have another stage. So uh, the crypto unit price now it's 20 cents.
और अब हम कम अगेन,
Now the price of crypto unit, it's 20 cents.
और अब की जो प्राइस है वो ट्वेंटी सेंट्स के पास पहुँच गई है, यानी लगभग लगभग चौदह चौदह से पंद्रह रुपए भारतीय करेंसी में देखा जाए तो चौदह से पंद्रह रुपए की प्राइस अभी हमारी जो क्रिप्टो यूनिट की प्राइस हो चुकी है।
And the crypto, our crypto unit would will grow because the crypto unit, it's our global investment portfolio.
और हमारी क्रिप्टो यूनिट बढ़ेगी क्योंकि हमारी क्रिप्टो यूनिट पार्ट है ग्लोबल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो का, बैकअप है ग्लोबल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो से।
So crypto unit, it's a, a tokenized share, tokenized share.
और क्रिप्टो यूनिट क्या है? क्रिप्टो यूनिट एक टोकनाइज शेयर है, यानी बहुत सारी सब परिसंपत्तियों का, बहुत सारे बिजनेसेस का एक टोकन क्रिएट किया हुआ है और उसको उस, उसका शेयर टोकन के फॉर्म में दिया गया है। इसको हम बोलते हैं टोकनाइज शेयर।
And as, as you see here, we will have three different tokens.
और यहाँ आप देख रहे हैं कि हमारे पास तीन तरह के अलग अलग टोकन हैं।
Only people who will join the VIP club will have access to these tokens.
और जो भी लोग वीआईपी क्लब को ज्वाइन करेंगे, वो लोग इन तीन टोकन का लाभ उठा पाएँगे।
So crypto unit is STO token, security token offer market.
तो जो हमारा क्रिप्टो यूनिट है, ये सिक्योरिटी टोकन ऑफ़र के अंतर्गत आता है। एसटीओ यानी सिक्योरिटी टोकन ऑफ़र के अंतर्गत आता है जो हमारा क्रिप्टो यूनिट है।
In our back office, you can find unit. Unit is our stable coin, future stable coin.
और हमारे बैक ऑफ़िस में आप जाएँगे तो वहाँ पर आपको यूनिट मिलेगी। यूनिट हमारा फ्यूचर में स्टेबल कॉइन है, जो आप भविष्य में देखें।
ICO market, ICO market.
और वो आईसीओ मार्केट में आएगा, इनिशियल कॉइन ऑफरिंग जो मार्केट होती है, आईसीओ मार्केट होती है, क्रिप्टो करेंसी मार्केट होती है, उसमें आएगा।
15, 15 of January, we um, sign up, we transfer all our information, all our crypto units to the Ethereum blockchain.
और जनवरी पंद्रह पंद्रह जनवरी के समय में हमने इथेरियम ब्लॉकचेन में अपना पूरा जो जो अपना डाटा था वो हमने ट्रांसफ़र कर दिया है, शिफ्ट कर दिया है और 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 वो चालू कर दिया है शिफ्ट करना और वो लगातार शिफ्टिंग उसकी चल रही है।
15, huh? And we understand that Ethereum, it's too slow for us. We are very big.
और जैसे कि आप अब आपको एक जानकारी देना चाहूँगी कि इथेरियम है, ये बहुत स्लो है हमारे लिए, बहुत स्लो है और क्योंकि हम बहुत विशाल हैं इसलिए ये स्लो मालूम दे रहा है, बहुत हल्का मालूम दे रहा है और हम लोग बहुत विशाल है, बहुत बड़े हैं।
So we decide create our own blockchain system.
तो इसीलिए चूँकि इथेरियम ब्लॉकचेन जो है वो बहुत मतलब हमारा, हम चूँकि बहुत विशाल है इसलिए वो हमारे लिए हल्का मालूम दे रहा है, इसीलिए हम लोग अपना खुद का ब्लॉकचेन ला रहे हैं, अपनी खुद की टेक्नोलॉजी लेकर आ रहे हैं।
With our blockchain, we're gonna create our exchanging, in ex, uh, the, the exchanging también, exchange, no, it's correct in English, exchange.
या और हमारे अपने ब्लॉकचेन के थ्रू हम अपना एक्सचेंज लेकर आएँगे, अपना एक्सचेंज का एक सिस्टम लेकर आएँगे जिसमें हम अलग-अलग करेंसीज को एक्सचेंज कर पाएँगे।
We will have our uh, online internet uh, wallets, e-wallets, where we can transfer all our tokens out.
और हम लोग आने वाले टाइम में अपना एक ऑनलाइन वॉलेट लेके आएँगे जिसमें हम लोग अपने अलग-अलग करेंसीज को रख पाएँगे, रख पाएँगे और उनकी ट्रांजैक्शन कर पाएँगे।
And we will have e-bank, internet banking as well.
और इसके साथ साथ हम लोग अपना इंटरनेट बैंकिंग भी अपना खुद का एक इलेक्ट्रॉनिक बैंक लेकर आ रहे हैं जिसको हम ई बैंक बोलेंगे अपने ट्रांजेक्शन्स करने के लिए।
So we will have our own cards, our own bank, and we can take the money and pay with our own cards.
और हमें आने वाले टाइम में हमारे खुद के कार्ड दिए जाएँगे और उन कार्ड से, बैंक कार्ड से हम खुद की पैसा निकाल सकते, ट्रांसफ़र कर सकेंगे और निकाल सकेंगे।
We can, we will, when we will have the blockchain, which is happening in summertime, we open our blockchain, summertime. Mm-hmm.
Come again.
In summertime, June, July, we will have our own blockchain ready.
और इस जून जुलाई तक हमारा अपना खुद का ब्लॉकचेन तैयार हो जाएगा।
And
Testing is going on, testing is going on, testing is going on.
huh? Testing is going on, yeah.
या सो आप बता रहे हैं कि आ, आ, अगले जून जुलाई के अंदर हमारा जो अपना ब्लॉकचेन है, अपना जो ब्लॉकचेन है वो तैयार हो जाएगा, अपना ब्लॉकचेन तैयार हो जाएगा और उसकी टेस्टिंग अभी ऑलरेडी चल रही है। जून जुलाई के अंदर हमारा अपना ब्लॉकचेन तैयार हो जाएगा।
And then all the people who join the VIP club, they will have opportunity to buy nodes, notice.
Okay, और जो भी लोग कम अगेन, कम अगेन दोबारा,
Nodes, the all the people who working, uh, who will become a part of the VIP club, they will have opportunity to buy nodes. Nodes,
और जो भी या जो भी लोग वीआईपी क्लब का हिस्सा बन रहे हैं वो लोगों के पास अपॉर्चुनिटी होगी कि वो लोग नोट्स को खरीद पाएँगे। Nodes, Galina, can you explain what the nodes is? Nodes,
nodes, it's a uh, it's a blocks in the blockchain that you can mine extra tokens.
okay, nodes एक एक प्रोसीजर रहेगा जिसके थ्रू आप एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो टोकन्स हैं उनकी माइनिंग कर सकें हमारे ब्लॉकचेन के जरिए। आप उस एक्स्ट्रा मतलब जो है टोकन्स की माइनिंग कर सकें। तो
So you can you can buy node for $200, for example, mine tokens and receive $2,000. It's for example, it's plus minus. Yeah, it's example.
okay, तो आप बता रही हैं कि उन नोट्स के जरिए आप उन नोट्स के नोट्स को खरीद पाएँगे। एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल बता रही हूँ उदाहरण के तौर पे कि आप उन नोट्स को खरीद पाएँगे और उस जैसे 200 डॉलर का आपने नोट खरीद लिया और उससे आप फर्दर जो है जो है टोकन जनरेट कर पाएँगे और जिससे कि आप 2000 डॉलर तक बना पाएँगे। ये एग्जाम्पल दिया जा रहा है।
We have we have some nodes already, which is in testing sector. So now we are testing some nodes.
और हम लोग जो है कुछ नोट्स की टेस्टिंग कर रहे हैं और वो अभी टेस्टिंग फेज में है।
And very, very soon we will all have possibility to, to receive this another passive income.
और बहुत जल्दी आ, हमें ये चीज़ मुहैया हो जाएगी और जिससे कि हमारी एक बहुत बढ़िया पैसिव इनकम और बन जाएगी।
I will recommend you to watch uh, webinars of Rita Ashen. She, she's explaining very well regarding to blockchain and nodes.
और मैं आपको आ, मैं आपको रिकमेंड करूँगी मैं आपको राय दूँगी मशवरा दूँगी कि आप रीता एशन जो एक अंतर्राष्ट्रीय स्पीकर हैं ऑस्ट्रेलिया देश से हैं वो ब्लॉकचेन और क्रिप्टो करेंसी के बारे में बहुत अच्छी जानकारी रखती हैं। आप उनके वेबिनार सुना करें क्योंकि उनके वेबिनार में आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी ब्लॉकचेन के बारे में।
Through the VIP Club, we will receive uh, special education for all people who are willing to know more regarding to blockchain, tokens, what is different between ICO and STO. We will have this education through the VIP Club.
Repeat one more.
Through the VIP Club, all the people who will join the VIP Club, they will they could be able to receive education regarding to blockchain.
तो जो भी लोग वीआईपी क्लब की सदस्यता लेंगे वो लोग आने वाले टाइम में हमारे ब्लॉकचेन के बारे में क्रिप्टो करेंसी के बारे में और नोट्स के बारे में एडिशनल जानकारी ले पाएँगे। जो लोग वीआईपी सदस्य हैं वीआईपी क्लब की सदस्यता लेंगे उनको ब्लॉकचेन क्रिप्टो करेंसी नोट्स के बारे में एडिशनल जानकारी मिल पाएगी उनको एडिशनल ट्रेनिंग मिल पाएगी।
Yeah, exactly. So imagine, imagine this opportunity, what we have, three different markets.
और इमेजिन कीजिए ये जो अपॉर्चुनिटी है इनमें तीन डिफरेंट मार्केट आपको मिल रहे हैं।
We, we can, we will go to uh, market STO with our crypto unit,
हम लोग एसटीओ में जा सकते हैं जाएँगे आगे अपने क्रिप्टो यूनिट के through
with our stable coin to ICO,
और अपने स्टेबल कॉइन के थ्रू हम लोग आईसीओ में जाएँगे
and with the Academy of Private Investor, we will go to IPO.
और एकेडमी ऑफ़ प्राइवेट इन्वेस्टर से हम लोग आईपीओ में जाएँगे। Galina these three points please explain specific all the three points these three points.
What is different IPO, ICO, and STO?
No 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 no. The, all the three points. Like uh, how we are going to plan uh, in the uh, stable coin and ICO market and STO uh, with our CRU. And uh, the third point is uh, IPO, uh, Academy of Private Investor in IPO.
IPO is initial public offering. So the companies uh, like we are, we will go to the market uh, maybe in three, five years, something like this. So we can offer to other people become a co-owner of our company.
Okay तो आप बता रही हैं कि हम आने वाले टाइम में शायद चार से पाँच साल में आईपीओ में भी जाएँगे, ठीक है? और आईपीओ में जाएँगे आने वाले चार पाँच साल में, जहाँ पर बहुत सारे लोग हमारी इस को ओनरशिप लेने के लिए अपना पैसा लगाएँगे।
Same as ICO and STO, it's different market when we are uh, uh, offering people to become a co-owner of our tokens and uh, tokenized shares like crypto units.
Come again
So the, the same as a market, uh, for example, STO. When we're gonna go to STO, we will offer people in the market to buy our STO crypto unit, and they will become co-owners as we are in our company.
so STO में हम लोग ओपन मार्केट में जाएँगे और वहाँ पर हम लोग ऑफ़र कर पाएँगे लोगों को को ओनरशिप इन टोकन्स के द्वारा और जो भी वो लोग इस टोकन को खरीदेगा वो हमारी इस ग्लोबल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो की को ओनरशिप ले पाएगा, सह मालिकाना अधिकार ले पाएगा।
So the only difference that we are, we have now the possibility to become a co-owner with a little, little income, with a little uh, part, like with little money,
Little investment
little investment, yeah.
या हाँ ओके सो आप बता रही हैं कि तो दोस्तों हमारे पास आज मौका है, हम बहुत छोटे बहुत छोटे पैसे से, बहुत छोटी कैपिटल से, बहुत छोटे से निवेश से हम बहुत बड़े बिज़नेस की को ओनरशिप आज के टाइम में ले सकते हैं।
<laughs> You can see that for $1,000 today, you can, you can have the educational package with a very good education and plus bonuses.
तो आप जैसे कि आज एक हज़ार डॉलर में आप बहुत अच्छी एजुकेशन ले सकते हैं, नौ कोर्सेज यहाँ मिल रहे हैं, बहुत अच्छी एजुकेशन ले सकते हैं और बहुत अच्छी आप को ओनरशिप के आप टोकन्स भी ले सकते हैं, शेयर्स ले सकते हैं।
And, uh, and the people who will join us with in the market, they will, with $1,000, they just can become of the, for example, owner of two shares or three shares of our company.
Come again
For example, we, we have like, we have opportunity to become a co-owner now with $1,000 and we receive 8,000 333 tokens, no?
या
In the market, when we're gonna go to the market, people could buy for this price only, for example, five tokens or 10 tokens, very little amount.
okay Right तो आप बता रहे हैं कि जैसे आज की डेट में हम लोगों को हज़ार डॉलर में आठ हज़ार तीन सौ तैतीस शेयर मिल रहे हैं, ठीक है? क्योंकि अब हम मार्केट में नहीं है। लेकिन जब हम मार्केट में जाएँगे, उस समय हज़ार डॉलर में शायद चार या पाँच शेयर ही मिल रहे होंगे। तो कितना बड़ा फ़र्क आने वाला है जब हम लोग मार्केट में पहुँच जाएँगे तो।
So people in the market, when they're gonna come to the market, when mm, people in STO market, the new people, they if they wanna buy the our crypto unit, first they need to buy units.
तो भविष्य में जब लोग हमारे इस क्रिप्टो यूनिट को खरीद, क्रिप्टो सीआरयू को खरीदना चाहेंगे तो उनको खरीदने के लिए पहले उन्हें यूनिट खरीदनी पड़ेगी, उनको यूनिट लेनी पड़ेगी।
And then with unit, they can get this crypto unit.
और उस यूनिट से जो हमारा यूनिट है उससे फिर हम वो लोग क्रिप्टो यूनिट परचेज कर पाएँगे, खरीद पाएँगे।
That's mean that the more units mm, people will use, the more price will go grow for one for one unit.
Right इसका मतलब कि जितनी ज़्यादा क्रिप्टो यूनिट उन्हें चाहिए हो, जितनी ज़्यादा यूनिट बिकेंगी उतना ज़्यादा उसका प्राइस जाएगी, उतनी ज़्यादा उसकी कीमत जाएगी। जितनी ज़्यादा क्रिप्टो यूनिट बिकेंगी, जितनी ज़्यादा यूनिट बिकेंगी, ठीक है ना, जितनी ज़्यादा यूनिट बिकेंगी, और यूनिट क्यों बिकेंगी? क्योंकि लोगों को क्रिप्टो यूनिट खरीदनी है, क्योंकि लोगों को ग्लोबल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में हिस्सेदारी खरीदनी है, तो उसके लिए उन्हें यूनिट खरीदनी पड़ेगी, ठीक है। और जब वो यूनिट खरीदेंगे तो उसकी प्राइस बढ़ेगी, यानी जितनी ज़्यादा वो यूनिट खरीदेंगे उतनी ज़्यादा उसकी प्राइस होगी।
So unit, it's our another passive income, another uh, instrument what we can use.
तो इस तरह से यूनिट जो है हमारी अलग तरह की ये पैसिव इनकम हो गई। यूनिट हमारी एक अलग तरह की पैसिव इनकम हो गई। And Galina, Galina, I must say this is entirely a new knowledge we are getting right now.
Yeah,
Entirely a new knowledge, yes, because we never discussed with any of the celebrity, with any of the international star, with uh, with uh, no any like you know we, we had never discussed this thing, and uh, uh, you know th this is the new type of knowledge we are getting.
thank
So yeah.
I'm glad.
<laughs> So yeah, repeat again, repeat again.
<laughs> so, so the unit, it's our another investment instrument. It's our passive income.
So uh, जो यूनिट जो है वो भी हमारी uh, एक पैसिव इनकम हो जाएगी। यूनिट uh, से भी हम पैसिव इनकम कमा पाएँगे क्योंकि यूनिट की भी जो है कीमत बढ़ती जाएगी आने वाले समय
Now you put, uh, you open the back office and you transfer $100, you will have 100 units.
Right now today
Yeah, like you tran you top up your wallet in back office with $100, you will have 100 units.
तो जैसे कि आप बता रही हैं कि आज की डेट में अगर आप अपना जो बैक ऑफ़िस पे अगर सौ यूनिट से अगर अपना वॉलेट को टॉप अप करते हैं ठीक है, या तो वीज़ा मास्टर कार्ड से या क्रिप्टो करेंसी से आप टॉप सौ यूनिट से अगर आप अपने वॉलेट को टॉप अप करते हैं तो आपको सौ यूनिट मिल जाती हैं। सौ डॉलर की सौ यूनिट मिल जाती हैं।
And but if you will do like this, if you will put this, leave, if you will leave this hundred dollars, 100 units, sorry, in your back office and wait till we're gonna go to the market,
और अगर आप यही सौ यूनिट आप अपने बैक ऑफ़िस में रखे रहते हैं, जब तक रखे रहते हैं, जब तक हम मार्केट में नहीं जाते हैं,
then when people will join us in the market, they want to buy units. Unit will grow in price, as I say.
और जब हम मार्केट में लोग जाएँगे और जब मार्केट में सीआरयू के पैकेज खरीदने के लिए जब वो यूनिट खरीदेंगे, तब तब यूनिट की प्राइस बहुत बढ़ चुकी होगी।
So it could grow up to $10, for example, one unit, $10.
तो उस समय तक यूनिट की जो प्राइस है वो एक डॉलर से बढ़ के दस डॉलर हो चुकी होगी।
Or one unit, $100.
और ये भी हो सकता है कि एक यूनिट की प्राइस हंड्रेड डॉलर हो जाए।
Look the example with the Bitcoin. Bitcoin doesn't have anything behind,
और आप इससे बिटकॉइन का एग्जांपल ले सकते हैं क्योंकि बिटकॉइन के बैक में, बिटकॉइन के सपोर्ट में कोई भी चीज़ नहीं थी उस समय।
but the price is nearly 10,000.
और जबकि लेकिन प्राइस जो है वो दस हज़ार डॉलर तक पहुँच गया था।
Imagine with the 1 million people that we have in our company now, more than 1 million people.
और इमेजिन करिए कि हम लोगों की तो वन मिलियन से ज़्यादा लोग हैं, चौदह लाख लोग हैं दस लाख नहीं है, चौदह लाख लोगों से ज़्यादा हम लोग हो चुके हैं।
Everyone will buy the crypto unit, even one crypto unit, how the price will grow.
और सब लोग आने वाले टाइम में एक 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 क्रिप्टो यूनिट खरीदना चाहेंगे। आप सोचिए प्राइस कहाँ चला जाएगा।
So this is, this is our investment instruments, what we have, and we need to understand that.
और यही हमारा come again come again
This is our investment instrument, crypto units, units, and utility token, what we're gonna have in future.
तो यही आपको समझना है कि हमारे जो ये इंस्ट्रूमेंट्स है, क्रिप्टो यूनिट है यूनिट है और हमारा जो यूटिलिटी टोकन है, ये आने वाले टाइम में कितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है, ये आपको समझना पड़ेगा।
Today, for today, by investing $1,000 in your education,
अगर आज के डेट में आप एक हज़ार डॉलर अपने एजुकेशन में, अपने शिक्षा में लगाते हैं
you have amazing information created by Andrei Khovratov and top leaders of our company.
तो आपको बहुत उत्कृष्ट जानकारी मिलती है एंद्रे हावरतव सर के द्वारा इस कंपनी के बारे में, इस प्रोजेक्ट के बारे में।
And you will receive the bonus 833 crypto unit.
और आपको बोनस में 8333 क्रिप्टो यूनिट बोनस में मिलते हैं अगर आप 1000 डॉलर की फाइनेंशियल एजुकेशन एंद्रे हावरतव की इस academy of private investor company से लेते हैं।
And you can see that already, already in, next, in, in the end of the year, estimated price for one crypto unit will be $2, plus or minus.
Till the end of
In the end of the year, in the end of, ye- of the year, our crypto unit price will be plus or minus $2.
आप बता रही हैं कि इस साल के अंत तक, इस दिसंबर के अंत तक एक क्रिप्टो यूनिट की जो प्राइस है वो एक से दो डॉलर हो सकती है plus minus.
Estimated price, yeah, it's a
Estimated आकलन के अनुसार एक एस्टिमेटेड प्राइस पहुँच सकती है एक से दो डॉलर।
so your package value, your package value will grow till $16,666.
तो हमारे पैकेज की value six thousand six hundred sixty six dollar
16,000,
sixteen thousand या हमारे एक पैकेज हज़ार डॉलर के पैकेज की value sixteen thousand six hundred sixty six dollar की वैल्यू के बराबर पहुँच सकती है।
$16,666. If we wait a couple years, two, three years, when we our crypto unit will grow for $20 each,
और अगर हमने दो तीन साल इंतज़ार कर लिया तो और जब तक हमारे क्रिप्टो यूनिट की वैल्यू अगर 20 डॉलर पहुँच जाती है,
your package value will be 166,660.
हमारे पैकेज की वैल्यू का how much?
See, uh, 1,066,000, 166,660.
Okay
You can see on the on the slide, 1,000, 1,000, uh-huh.
okay okay on the slide या okay और uh, अगर आज से तीन चार साल में अगर हमने इंतज़ार किया तो हमारे पैसे की वैल्यू एक लाख छियासठ हज़ार छह सौ साठ डॉलर तक हमारे हज़ार डॉलर की वैल्यू एक लाख छियासठ हज़ार छह सौ छियासठ, इसको स्क्रीनशॉट लेना, एक लाख छियासठ हज़ार, एक लाख छियासठ हज़ार छह सौ साठ डॉलर तक पहुँच सकती है।
And when we're gonna go to third phase of the program crypto unit,
और अगर हम आ, अपने थर्ड फ़ेज़ तक पहुँच जाते हैं 2024 से 28 तक अगर हम थर्ड फ़ेज़ में पहुँच जाते हैं
when we can use the global merchandising, global market,
जब हम ग्लोबल मर्चेंडाइजिंग यानी ग्लोबल मार्केट में पहुँच जाते हैं
and our value of our portfolio will be uh, from 10 till 100 trillion dollars. The, the,
come again come again
when when our when the price of our portfolio now it's uh, estimated value of our portfolio it's 404 million dollars yeah? When
जैसे आज की वैल्यू आज की वैल्यू हमारी जो पोर्टफोलियो की है जो टोटल वैल्यू है टोटल एसेट वैल्यू है वो 404 मिलियन यूएस डॉलर की है।
when when our portfolio will cost like estimated price for our portfolio will be uh, from 10 till 100 trillion dollars in third phase.
और तीसरे फ़ेज़ में यानी ग्लोबल मर्चेंडाइजिंग के फ़ेज़ में हमारे जो टोटल पोर्टफोलियो की जो परिसंपत्तियों का आकलन हो सकता है लगभग हंड्रेड ट्रिलियन यूएस डॉलर तक हो सकता है।
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hundred.
Then our crypto unit will cost $1,250.
और तो हम उस समय तक हमारा जो क्रिप्टो यूनिट है उसकी कॉस्टिंग एक क्रिप्टो यूनिट की कॉस्टिंग साढ़े बारह सौ यूएस डॉलर तक हो सकती है।
It's four, eight years time, in four, eight years time.
लेकिन इस चीज़ को जाने में चार से आठ साल तक का समय लग सकता है।
Then your package, what you get today for $1,000, you, your package value will be ten million four hundred sixty thousand two hundred fifty dollars.
और अगर ऐसा हुआ तो आपके इस एक हज़ार डॉलर के पैकेज की वैल्यू दस ए, एक करोड़ इकताल एक करोड़ चार लाख एक करोड़ चार लाख सोलह हज़ार दो सौ पचास डॉलर की हो सकती है आपके एक हज़ार डॉलर की वैल्यू।
10 million 460,000. Exactly. And you see that uh, our portfolio is growing like a crazy.
और आप देख ही रहे हैं कि हमारा जो पोर्टफोलियो वो किस तरीके से किस तरीके से मतलब कितनी दीवानगी की तरह बढ़ता जा रहा है कितनी तेज़ी से इसका विकास हो रहा है हमारे पोर्टफोलियो का।
Uh, I show you today very good example.
मैंने आज आपको एक बहुत अच्छा उदाहरण बताया।
But Andrei, Andrei Khovratov in the webinars, he show us another great example.
लेकिन आंद्रे हावतव सर जो हैं वो अपने वेबिनार में बहुत अच्छे अच्छे एग्ज़ाम्पल बताते हैं।
If we all together share this opportunity
अगर हम सब लोग मिलकर इस अपॉर्चुनिटी को आगे बढ़ाते हैं, इसको आगे प्रमोट करते हैं
and in one year we will say we will have in this year we will have 10 million people.
तो इस एक साल के अंदर हम लोग 10 मिलियन लोगों तक पहुँच सकते हैं। हमारी जनसंख्या 10 मिलियन लोगों तक पहुँच सकती है। 10 मिलियन यानी एक करोड़ लोगों तक पहुँच सकती है।
Already, already in the end of the year, our, the price for our crypto unit could be up to $40.
और इस साल के अंत तक हमारा जो पोर्टफोलियो में एक शेयर की वैल्यू वो लगभग 40 डॉलर तक पहुँच सकती है।
Exactly. So the people who join us in first stage,
तो जो भी लोग हैं, जो लोग पहले चरण में ज्वाइन करते हैं,
they already have their crypto units unblocked, 1%.
तो जो लोगों ने पहले चरण में ज्वाइन किया था उनके ऑलरेडी एक परसेंट से एक परसेंट के जो सी आर है वो अनलॉक हो चुके हैं, उनके पास आ चुके हैं।
These unblocked crypto units, they can change for units already
और जो उनके वन परसेंट जो है अनलॉक हो चुके हैं वो उस पे उसको अनलॉक में के बदले में यूनिट्स में बदल सकते हैं, अपने अनलॉक सीआरयू के बदले यूनिट्स में वो उसको चेंज कर सकते हैं
in our VIP club.
हमारे वीआईपी क्लब के अंदर।
In our VIP club, we have an opportunity to create more crypto units, unblocked crypto units.
और हमारे वीआईपी क्लब में अगर कोई भाग लेता है तो वह अपने अनब्लॉक क्रिप्टो यूनिट को के बदले में और अनब्लॉक्ड क्रिप्टो यूनिट ले सकते हैं।
What we need to do is join the VIP club and put our unblocked crypto unit to the staking deposit.
हमें करना, और इसके लिए हमें करना क्या है कि हमें अपने अनब्लॉक क्रिप्टो यूनिट को स्टेकिंग में रखना है ताकि हम और अनब्लॉक सीआरयू कंपनी से इंसेंटिव के रूप में, रेमुनरेशन के रूप में पा सकें।
Deposit.
हम्म?
Like you do with the money when you put in the bank in saving account.
या ठीक उसी तरह जिस तरह से आप अपने पैसे को बैंक अकाउंट, बैंक में रख देते हो सेविंग अकाउंट के रूप में,
Mm-hmm. So for if you're gonna do this one month, you will get 1% extra.
अगर आप इस, इसी तरह अगर आप अपने पैसे को बैंक में रखते हो एक महीने के लिए तो आपको वन परसेंट एक्स्ट्रा मिलता है। इसी तरह आप अगर हमारे सीआरयू को यहाँ पर अगर स्टेकिंग पे एक महीने के लिए रखते हो तो आपको एक परसेंट सीआरयू एक्स्ट्रा मिल जाएगा अनलॉक वाला।
If, if you're gonna do this for one year, you will receive every month 1.8% extra.
अगर आप इसी इसी तरह अगर आप वन पॉइंट एक साल के लिए अगर आप इसे रखते हो तो आपको वन पॉइंट एट परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा।
And if you're gonna do this for 24 months, it's two years, yeah? 2.5% extra every month.
और इसी तरह से अगर आप इसको 24 महीने के लिए रखते हो तो आपको 2.5 परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा।
So it is another passive income, creating the crypto units and blocked crypto unit. So you put mm, you put your crypto units and blocked crypto units on the deposit, deposit and you every month generate new crypto units and block it, earn.
तो इस तरह से आप अपने अपने अनब्लॉक्ड क्रिप्टो यूनिट्स को स्टेकिंग में रख सकते हैं 24 महीने तक और हर महीने अनब्लॉक सीआरयू लंबे समय तक कंपनी से पा सकते हैं और अपने क्रिप्टो यूनिट का जो संख्या है वो बढ़ा सकते हैं।
I see someone put in the chat that we're gonna be millionaires.
तो आ, आ, मैं देख रही हूँ कि किसी ने चैट में लिखा है कि हम लोग मिलियनेयर बन जाएँगे, मिलियनेयर बन जाएँगे,
As Andrei Khovratov say, we're gonna be billionaires.
लेकिन हम आंद्रे हवर्तव कहते हैं कि हम मिलियनर नहीं बिलियनियर बन सकते हैं, बन जाएँगे आने वाले समय में।
<laughs> So don't, don't uh, miss this opportunity, become a part of the our VIP club, because this is amazing opportunity to live your dream life.
तो आ, दोस्तों कोई भी वीआईपी क्लब की, विप क्लब की जो आ, का हिस्सेदार बनने से कोई भी ना चूके, क्योंकि ये वीआईपी क्लब के सदस्य बनने से ही हम इस लक्ष्य को पाएँगे आने वाले समय में।
We're gonna go to STO approximately one, two years, depends of our work, depends of the all the procedure. The more we're gonna work together, the quicker we go to STO.
आ, तो हम लोग एसटीओ में जो है एक से दो साल के अंदर जा सकते हैं। ये डिपेंड करता है हमारे काम के ऊपर, हमारे काम करने के क्षमता के ऊपर और हम किस तरह से काम कर रहे हैं उसके ऊपर।
So let's summarize what we get when we join the VIP club.
तो एक बार दोबारा देख लेते हैं कट शॉर्ट में कि हम लोग जब वीआईपी क्लब ज्वाइन करते हैं तो हमें क्या मिलता है।
Education and trainings,
एजुकेशन और ट्रेनिंग मिलती है,
unlimited instant income,
अनलिमिटेड इंस्टेंट इनकम मिलती है, तुरंत इनकम हमें अनलिमिटेड मिलती है जिसमें आ, कोई कैपिंग नहीं होती है, हम जितनी चाहे उसमें इनकम कमा सकते हैं।
Inter- international business without leaving our house,
और हमें अंतर्राष्ट्रीय बिजनेस मिलता है बिना अपने घर छोड़े, यानी हम अपने घर बैठकर ही हम हजारों लाखों लोगों को संपर्क कर सकते हैं और उनसे अपना रिश्ता जोड़ के अपना बिजनेस बना सकते हैं।
opportunity to become a business coach and speaker,
और यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिलती है बिजनेस कोच बनने की और स्पीकर बनने की।
the loyalty program till 2021,
लॉयल्टी प्रोग्राम का बेनिफिट मिलता है सन 2021 तक।
and, and, and unconditional uh, base bonus profit,
और हमें कोई बिना किसी कंडीशन के हमें बेस बोनस मिलता है, यानी प्रॉफिट बोनस मिलता है, हमें प्रॉफिट मिलता है।
blockchain and staking,
और हमें क्या मिलता है, ब्लॉकचेन एंड स्टेकिंग का बेनिफिट मिलता है।
And the global merchandising, our market.
और हमें और हमें क्या मिलता है? ग्लोबल मर्चेंडाइजिंग का हमें फ़ायदा मिलता है। इस विश्व की बड़े आर्थिक विकास का ग्लोबल मर्चेंडाइजिंग फ़ेज़ का भी हमें ऑफ़र मिलता है।
So I would wish you to make a decision. Would you want to live your life how you lived before, or you want to change, you want to try something new, learn something new, and live the life which you never lived before?
तो आपके ऊपर डिसीज़न है कि आप अपनी ज़िंदगी जैसे पहले जी रहे थे वैसे जीना चाहते हैं या आने वाले समय में जो आपने उम्मीदें और सपने पाले हुए हैं कभी ज़िंदगी में कुछ करने की वैसे जीना चाहते हैं। ये डिसीज़न आपको करना है, ये निर्णय आपको करना है।
I did my decision in 2016 and my life is divided now before and after.
मैंने अपना
<laughs>
मैंने अपनी ज़िंदगी का निर्णय ये 2016 में ले लिया था और आज मैं 2016 से पहले और दो मेरी लाइफ इस सिस्टम में आने से पहले और लाइफ में दो हिस्सों में बढ़ चुकी है।
From me, it's all. Thank you very much to inviting me to share this opportunity with you guys. <laughs>
और कह रही हैं कि आ, मैं अपनी तरफ़ से पूरा ख़त्म कर चुकी हूँ और इस के बारे में मेरी जितने भी जानकारी दी थी मैंने मैं वो सब दे चुकी हूँ और मेरी तरफ़ से मेरा पार्ट पूरा हो गया है।
Thank you very much.
तो so
Thank you very much for, for inviting again. I don't know, maybe you have some question or something.
So uh, uh, कह रही हैं कि जो है मेरी तरफ़ से जो भी पार्ट था वो पूरा हो चुका है और अब आप लोगों के कोई क्वेश्चन हो कोई दिमाग में तो वो मुझसे पूछ सकते हैं है ना? तो मुझसे पूछ सकते हैं तो मैं उसके जवाब देने का प्रयास करूँगी।
And I hope that uh, information what I share with you, that it's something new from you, that you're gonna use it and you're gonna share it.
और कह रही है कि जो इन्फॉर्मेशन आज आपको मिली है ये आपको आज कोई नई इन्फॉर्मेशन आपको मिली होगी और इसको आप इस्तेमाल करेंगे इसको यूज़ करेंगे और इसको शेयर करेंगे।
Mm-hmm. Thank you very much. <laughs>
और सबको धन्यवाद कर रही हैं कि सबने इस प्रोग्राम को सराहा और अच्छा करा तो अच्छा करार दिया तो इसको जो सराहा सराहना दे रहे हैं सब लोग तो उसका बहुत बहुत धन्यवाद कर रहे हैं सभी लोगों का। तो
I see that some people are text asking what is the difference between I, uh, STO and IPO. So it's, it's basically not really big difference. IPO, it's uh, when the company going to the market to sell the shares.
या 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 तो आ, कुछ लोग पूछ रहे हैं कि आईपीओ और एसटीओ का डिफरेंस क्या है तो मैं बताना चाहूँगी कि आईपीओ का आईपीओ का मतलब है जब कोई कंपनी स्टॉक मार्केट में जाना चाहती है और स्टॉक मार्केट में लिस्ट होती है उसको आईपीओ बोलते हैं।
Mm-hmm. To, to offer people become a co-owner in return of the some uh, investment.
और उसमें कंपनी ऑफ़र करती है को ओनरशिप का रिटर्न में कुछ शेयर्स दे देती है आपको और उसके को ओनर बना देती है।
And I, uh, I, um, an STO, it's a, a regulated market as well uh, with the Security Exchange Commission.
और जो एस है वो रेगुलेटेड मार्केट में आता है जो गवर्नमेंट से कंट्रोल्ड होता है और सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन से गवर्नड होता है, कंट्रोल बाय गवर्नमेंट होता है। एसटीओ जो होता है वो कंट्रोल बाय गवर्नमेंट होता है।
Mm-hmm. So, so the um, STO, it's the same as IPO, very similar, but it's in uh, market of the blockchain, very transparent.
Right तो जैसे कि एसटीओ मार्केट होता है है ना उसी तरह से repeat again Galina.
The, the STO, it's a um, it's a it's very similar market to IPO, very transparent, but it's in blockchain.
तो जो एसटीओ मार्केट होता है वो सेम जो है आईसीओ मार्केट की तरह आईपीओ मार्केट की तरह होता है और बहुत उसमें बहुत ज़्यादा पारदर्शिता होती है क्योंकि वो ब्लॉकचेन के थ्रू है, इसलिए उसमें पारदर्शिता होती है।
Mm-hmm. ICO is initial coin offering market.
ICO जो है वो इनिशियल कॉइन ऑफ़र मार्केट होता है
This is unregulated market.
और वो अनरेगुलेटेड मार्केट होता है, यानी उसके ऊपर कोई सरकारी नियंत्रण या कोई जो है वैसा नियंत्रण नहीं होता।
ICO mostly working with the crowdfunding don donation.
और आईसीओ जो है वो क्राउड फंडिंग डोनेशन से जो है मार्केट चलता है।
Mm-hmm. So anyone can create the ICO coin, like I can create Galina coin.
हाँ, तो आप बता रही हैं कि कोई भी बंदा आईसीओ कॉइन बना सकता है, जैसे कि मैं अपना गलीना कॉइन बनाना चाहती हूँ तो मैं भी बना सकती हूँ अपना कॉइन,
And uh, no one will control what I'm gonna do, how I can collect the money and everything.
और कोई उसमें मुझे कंट्रोल नहीं कर सकता कि मैं किस तरह से मैं इकट्ठा करना चाहती हूँ, किस तरह से काम करना चाहती हूँ, कोई उस पर किसी तरह की बाउंडेशन नहीं लगा सकता।
Still, still, um, still, it's many uh, interesting project. It's uh, working in ICO,
uh, लेकिन फिर भी आईसीओ में बहुत जो है इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट होते हैं उसके बाद भी,
but the IPO and STO is the secure, secure market.
लेकिन जो आईसीओ और एसटीओ जो होते हैं, आईपीओ एंड जो एसटीओ में होते हैं वो बहुत सिक्योर होते हैं, बहुत सिक्योर मार्केट में होते हैं क्योंकि ब्लॉकचेन के थ्रू होते हैं।
Yeah.
हाँ,
And yeah, so this is a little explanation regarding to this market. But as I say, join the webinar, Rita Ashin. She will explain you very clear regarding to this market.
आप बता रही हैं कि अगर इसके बारे में और जानकारी चाहिए तो रीता एशन जो है उनका आप वो सुने, जो है उनका उनका वेबिनार सुने और वो आपको और क्लैरिटी से बताएँगी। Just a minute Galina. Jitendra ji, थोड़ा सा आपको सब्र रखना चाहिए। ये बहुत, ये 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 कोई अच्छे लक्षण नहीं है आपके। अगर आप इस तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं एक्सटर्नल एक्सचेंज पे आप ये बार बार लिखे जा रहे हैं, आपको सोचना चाहिए कि यहाँ पर और लोगों के भी सवाल हैं और लोग लोगों के सवाल बार बार स्क्रॉल हो रहे हैं ऊपर तो आपको थोड़ा सा समझना चाहिए। अगर आपका है जवाब, सवाल है तो आप मुझसे कहिए कि मैं उनसे सवाल पूछूँ, मैं उसको, मैं उनको उनसे पूछूँगा, वो जवाब देंगे। सवाल आपका होगा, जवाब सबको मिलेगा। आप ये आग्रह कर सकते हैं, ना कि आप बार बार लिखेंगे तो ये तो बहुत गलत है ना, ये तो बहुत गलत इंप्रेशन डाल रहा है ना उनके उनके दिमाग में भी। थोड़ा सा इस चेहरे को सोचना चाहिए इन चीजों को। So Galina, like a participant is like to have a question, like when we are going to list on external exchange.
Well, that's that's what we're preparing. First, we need to prepare blockchain, and with blockchain, we're going to go and uh, you know we have now our uh, uh, professional lawyers working with us, so they preparing all the documents on this procedure.
तो uh, हम लोग जो है इसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं, लगातार इस दिशा में काम कर रहे हैं और हमारे जो प्रोफेशनल लॉयर्स हैं वो भी इस दिशा में काम कर रहे हैं और uh, और और हमारा जो ब्लॉकचेन है, सिस्टम है जिसपे हम लोग जाएँगे एक्सटर्नल एक्सचेंज पे, वो भी हमारा तैयार हो रहा है, तो हम बहुत जल्दी इस पे जाएँगे। Still Galina, people want to have an tentative date plus minus.
We cannot say this because if we're gonna say the day and we're not gonna go in this day, you know, people after will say, no, you promise. <laughs>
तो आप बता रही हैं कि बिल्कुल ठीक बात बोल रही हैं कि यहाँ पर डेट इसलिए नहीं दी जा सकती क्योंकि अगर डेट दे दी जाए और उस डेट तक हम लोग पूरी तरह सक्षम नहीं होंगे काम करने के लिए, क्योंकि हो सकता है कि हमारे हमारे ब्लॉकचेन से रिलेटेड या प्रोग्रामिंग से रिलेटेड, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड काम ना हो, या जो हम तैयारी, जितनी तैयारी के साथ हम उतरना चाहते हैं वो तैयारी हमारी पूरी ना हो, तो लोग फिर यही कहेंगे कि नहीं आपने प्रॉमिस किया था और अब आप अपनी बात से मुकर रहे हैं, तो इसलिए हम कोई डेट नहीं देना चाहते।
For for regist- registered ourselves, like our company in the Security Exchange Commission, we need to first to pass all audit of our company and our investment instruments.
Come again, come again.
To register it, to, to, to pass the registration in Security Exchange Commission, SEC, no? We need to uh, audit, we need to pass the audit of our company, our instruments.
तो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन पे जाने के लिए हमें पहले ऑडिट का जो टेस्ट है वो पास करना पड़ेगा, और ऑडिट का टेस्ट पास करने के बाद भी हम सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के तहत हम जा सकते हैं, और उसके लिए उसके लिए काफी तैयारी हमें करनी पड़ेगी, और जिसके लिए हम लगातार तैयारी कर रहे हैं, हमारी कंपनी तैयारी कर रही है, हमारी जो एक्सपीरियंस लॉयर्स हैं, जो उनकी टीम है, वो सब कुछ तैयारी हमारी ऑलरेडी चल रही है।
We did audit already with uh, gold, uh, what our instrument of gold, investment instrument, yeah.
और हमारा ऑलरेडी हमारे बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट है जैसे गोल्ड है हमारे पास गोल्ड की माइंस है हमारे वो हम उसका ऑलरेडी ऑडिट हो चुका है उसके ऑलरेडी ऑडिट हो चुके हैं।
And uh, if we, the, the value of our investment just with the gold, it's 500 million dollar.
और हमारी गोल्ड की वजह से जो हमारी जो जो हमारी गोल्ड सेक्शन की जो हमारी वैल्यू है वो 500 मिलियन यूएस डॉलर की हो चुकी है। इन्वेस्टमेंट हो चुकी है और उसकी वैल्यू इतनी हो चुकी है जो उसकी वैल्यू एक्सेस करी गई है उसकी इतनी वैल्यू हो चुकी है ऑलरेडी।
So we're gonna do the audit of each in investment instruments, and then we can go to the um, market with the all.
तो इस तरह की हमारी वैल्यू हो रही है और हाँ और जितने भी हमारे और जो इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो के सेगमेंट्स है उसी उन्हीं इसी तरह उनका जो है ऑडिट होगा और उसी उसी के बाद हम जो है मार्केट में हम लोग उतरेंगे।
Mm-hmm. I'm, I know that tomorrow you invite another uh, guest speaker, so she will explain you everything. <laughs>
तो आप बता रही हैं कि आ, कल आ, भी मैं जो हूँ किसी और गेस्ट को बुलाऊँगा अगली बार तो वो आपके इन सवालों का जो है एक्सपीरियंस मैं किसी सेलिब्रिटी को बुलाऊँगा किसी आ, मतलब किसी मेहमान को बुलाऊँगा सेलिब्रिटी को बुलाऊँगा तो वो आपके इन सब सवालों का जवाब दे सकती हैं। But Galina not tomorrow because from this week from this week we had planned to invite uh, every uh, we had planned to do every alternate day on every Monday from since since this week uh, every Monday then Wednesday then Friday not daily.
Uh-huh. Friday, yes, Friday. So don't miss this webinar on Friday and invite all your friends, all your family to see this webinar because it's gonna be lots of information.
Yeah. Right तो आप कह रही हैं कि जो शुक्रवार का वेबिनार जो मैं अभी मैं जो नेक्स्ट सेलिब्रिटी को बुलाऊँगा या नेक्स्ट अपने मेहमान को बुलाऊँगा स्पीकर को बुलाऊँगा तो आप कोई भी लोग अपना जो नेक्स्ट जो वेबिनार है जो है उसको उसको बिल्कुल मिस मत करिएगा क्योंकि क्योंकि और उसमें और लोगों को इनवाइट कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके इस चीज़ की जानकारी ले सकें।
Mm-hmm. Thank you very much. Now I have to go. Thank you very much for inviting me. I'm gonna have another presentation in 10 minutes, so I will prepare. <laughs>
या तो आप बोल रही हैं कि अब मेरे को जाना है मुझे आप लोगों से आज्ञा लेनी पड़ेगी क्योंकि मेरे पास बहुत सारे जो लोग हैं जो हैं जो अगले दस मिनट में मेरी जो है एक और मीटिंग चालू होने वाली है और बहुत सारे लोग मेरा इंतज़ार कर रहे हैं।
Thank you very much, everyone who was here. And thank you very much for your welcome, for your warm, warm welcome. Thank you.
और आप कह रही हैं कि नहीं मैं बहुत अच्छी आ, मुझे लगा और बहुत आप लोगों ने मेरा वार्म वेलकम किया और मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं सब लोगों का आपका धन्यवाद करना चाहती हूँ। And Galina I would like you to you to ask the community hello Yeah, Galina, I would like you to uh, ask a community uh, appeal that uh, maximum people will uh, will comment on uh, Facebook live section so that everybody will have uh, like uh, this uh, this uh, webinar will go to the each and every person who are associated with us in our friend list and in our community.
Yeah.
So this uh, webinar will go uh, will reach to the maximum uh, number of people. So if you if you uh, make a appeal, if you make a kind appeal to everybody, then it will be very good for us.
Sure, sure. I will share it. I will share it with everyone. And uh, I hope to see you all in Moscow this year to celebrate our sixth year anniversary. <laughs> Bye-bye, everyone.
तो आप या आप कह रहे हैं कि मॉस्को में सिक्स एनिवर्सरी में मैं सब आप लोगों को देखना चाहूँगी और इसी के साथ uh, मैं विदा ले रही हूँ। धन्यवाद। Thank you Galina, thank you so much, thank you so much for your for your time, for your valuable time and support.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much. And say hello and big kisses to your wife. <laughs> Bye-bye.
Okay, thank you, thank you, bye bye, thank you. So इसी के साथ जो है आज का जो है uh, जो प्रोग्राम है ये गलीना जी ने खत्म किया। और अभी एक सवाल बहुत दिन से आ रहा है, मैं इसका जवाब बिल्कुल देना चाहूंगा, बिल्कुल देना चाहूंगा। मैं एक मिनट, हाँ, ये नरेश जी का सवाल है, है ना, और जरूर सुनिए इस सवाल का जवाब, मैं इस सवाल का जवाब देना चाहूंगा, ठीक है। कई बार से दिया है और मैं इसको नहीं दे पा रहा हूँ, क्योंकि नहीं दे पा रहा हूँ जवाब नरेश जी का, क्योंकि बहुत सारे जो है हम लोग रेगुलर प्लान्स कर रहे हैं तो उसमें क्वेश्चन आंसर हमारा नहीं हो पा रहा, ठीक है। आप कह रहे हैं कि जैसे रिलायंस, हम कह रहे हैं कि एक हंड्रेड ट्रिलियन डॉलर की हमारी इंडस्ट्री हो जाएगी, तब एक सीआरयू की वैल्यू साढ़े बारह सौ डॉलर आपको मिलेगी, एक सीआरयू की वैल्यू मिलेगी, ठीक है। और जैसे आप बता रहे हैं रिलायंस जैसी कंपनी है उसकी टोटल वैल्यू 140 बिलियन है सैंतालीस साल में, ठीक है, सैंतालीस साल में। और क्रिप्टो मार्केट है वो कुल 223 बिलियन है 12 साल में। तो हमारी new economic evolution of the world सौ ट्रिलियन डॉलर जो है अगले 10 साल में कैसे पहुंच सकती है, और सीआरयू जो है साढ़े बारह सौ डॉलर कैसे पहुंच सकता है, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ जरा नरेश जी, मैं आपको आज बहुत दिन हो गए, आपको मैं जरा आपको अनम्यूट करता हूँ सो that आपके मुंह से सवाल सुनना चाहूंगा। बोलिए, बोलिए नरेश जी। नरेश जी सर सवाल पूछा है तो सामने आइए। आप चाहते हैं अगर मैं आपका सवाल लूं तो आप सामने आइए ना, आप कई बार सवाल कर चुके हैं तो आपको सामने आना चाहिए ना। अनम्यूट कर दिया है मैंने आपको, देखिए आप सामने आएंगे तो मैं आपका सवाल लूंगा।
एक मिनट। आपने अपने आप को म्यूट कर लिया, यानी आप सवाल नहीं चाहते हैं, आप हमें आना नहीं चाहते हैं। ठीक है, आपकी मर्ज़ी। अगर आप नहीं आना चाहते हैं तो हम फिर किसी और दिन सवाल लेंगे। ठीक है, चलिए। तो बाकी आ, मैं इसका सवाल ज़रूर लूँगा, इसका जवाब मैं ज़रूर देना चाहूँगा, ठीक है ना। और अगर आप, है ना, डेफिनेटली आंसर हिम सर, बिल्कुल मैं देता सवाल, लेकिन अगर वो सामने ही नहीं आना चाहते हैं तो फिर मेरा सवाल देने, मेरा जवाब देने का कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है ना। बाकी देखिए सवाल बहुत है वीआईपी क्लब के बारे में, और देखिए मैं वीआईपी क्लब के बारे में मैं आपको कुछ और बताना चाहता हूँ। अभी ना थोड़ा सा इंतजार कीजिए, अभी बहुत सारे सॉफ्टवेयर में अपडेशन हो रहे हैं, करेक्शन हो रहे हैं, बहुत सारे निर्णय लिए जा रहे हैं। कल भी प्रेसिडेंशियल काउंसिल की कई घंटे लगातार मीटिंग चली है, जिसमें हमारे कंट्री के जो दो दिग्गज लीडर हैं, लीडिया मैडम है मणिपुर से और हैरी हरविंदर सर हैं जो है इटली से हैं, वो जो है वो उसके सदस्य हैं। हमारे कंट्री से दो सदस्य हैं। कितना भाग्यवान हम लोग हैं इस मामले में कि पूरी दुनिया के 180 देशों से मात्र 10 लोग उसमें हैं, जिसमें आंद्रे हावर्तोव सर खुद हैं, मिला मैडम हैं, ठीक है, और एंड्री हॉक्स हैं, और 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 कौन है, और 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 जो है नाम मुझे, हाँ, आर्मंड मुंड्रिक्स हैं, ठीक है, इस तरह हरविंदर हैरी हैं और अपना क्या नाम जो है लीडिया मैडम है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे लोग हैं, 8-10 लोग हैं, और उसमें से हमारी कंट्री के दो लोग हैं। तो इनकी लगातार मीटिंग चल रही है, लगातार मीटिंग चल रही है, और वो लोग अभी कुछ और नतीजों पे आने वाले हैं। तो अभी जो है वीआईपी क्लब के बारे में और बहुत महत्वपूर्ण और बहुत अच्छी जानकारियां अभी बहुत जल्दी आने वाली हैं, बहुत जल्दी आने वाली है, ठीक है ना। तो जो है थोड़ा सा इंतजार करिए, थोड़ा सा इंतजार करिए और इन प्रोग्राम्स को एंजॉय करिए। और आपके जो सवाल है ये कुछ दिन में अपने आप ही निकल जाएंगे, जब आप अभी वीआईपी क्लब के बारे में ना अभी और क्लैरिटी आएगी। तो अभी ना मैं, मेरा सभी लोगों से आग्रह रहेगा कि अभी किसी नतीजे पर ना पहुंचे, ठीक है ना, इसको अन्यथा ना लें इस बात को, थोड़ा सा इंतजार करें। अभी रेगुलर मीटिंग चल रही है, क्योंकि ये बहुत बड़ा डिसीजन है। प्रेसिडेंशियल काउंसिल की और लीडरशिप काउंसिल इंटरनेशनल की बहुत बड़ी मीटिंग चल रही हैं, उन मीटिंग पे बहुत जल्दी जो है कंपनी निर्णय पे पहुंचेगी और उसके बाद निर्णय आपके सामने रखेगी, ठीक है। तो बाकी इसी के साथ मैं सभी लोगों को एक और बार दोबारा बोलना चाहूंगा कि सभी लोग फेसबुक लाइव पे जाकर आज का सेशन कैसा लगा, आज के सेशन में क्या कुछ स्पेशल सीखने को मिला, क्या कुछ नई जानकारी मिली जो मिस गलीना जो स्पेन से थी, ठीक है, उन्होंने आपको कुछ नई जानकारी दी। मुझे, मुझे तो ज्यादातर लगता है कि मेरे को खुद बहुत सीखने को मिल रहा है। मैं जरूर यहाँ पर होस्ट रहता हूँ, ठीक है, और मैं एक गेस्ट सेलिब्रिटी को लाता हूँ, और लेकिन उन वो जितना भी करते हैं और मुझे जितना भी उनका अनुवाद करने का मौका मिलता है, कई बार मुझे दिक्कतें होती हैं क्योंकि जितने भी लोग हैं, आज स्पेन से थी, इनकी इनकी इंग्लिश बोलने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है और जो पिछली बार न्यूजीलैंड से आए थे नील मॉरिसन, उनका डिफरेंट है। एनेट जो है वो रशियन है और उन्होंने बाद में इंग्लिश सीखी है तो उनका डिफरेंट हो जाता है। हर एक का बोलने का इंग्लिश का तरीका बिल्कुल डिफरेंट होता है, तो उनको समझने के लिए भी हमें ज्यादा सोचना पड़ता है, ज्यादा विचार विमर्श करना पड़ता है, ज्यादा मतलब थोड़ा समय लगता है। तो इसके लिए थोड़ा सा मैं माफी चाहूंगा क्योंकि मैं प्रोफेशनल स्पीकर या प्रोफेशनल इंटरप्रेटर या ट्रांसलेटर।